नमस्कार सभी को, एक बार पुनः आप सभी का हार्दिक स्वागत अभिनंदन है। तो जैसा कि आपने थंबनेल देखा तो आपको पता चल गया होगा कि अपनी आज की क्लास जो है वो joniar account से संबंधित रहने वाली है, जिसमें आपके rajasthan इतिहास जो है उसके ऊपर अपने विस्तृत चर्चा करेंगे। ज़्यादा लंबी क्लास को नहीं करेंगे अपने, लगभग दो एक घंटे के अंदर अपनी पूरी की पूरी जो rajasthan history है उसमें जो महत्वपूर्ण फैक्ट है उनके ऊपर हम चर्चा करेंगे। और साथ में अपनी सुबह की जो पाँच मिनट वाली जो क्लास आती है सुबह छः बजे आपको इसी चैनल के ऊपर देखने को मिलती है, उसमें लगभग पैंतीस चालीस वीडियो जो है वो हो जाएंगे। और आपका जो एग्ज़ाम होगा उससे पहले आप उन क्लासों को अगर हो सके तो दो गुना करके भी एक बार ज़रूर देख लेना भाई, क्योंकि वो आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित हो सकती है, उनसे सीधे प्रश्न उठाए जा सकते हैं। तो अपने rajasthan इतिहास जो है उस पर चर्चा करेंगे। तो rajasthan इतिहास के अंदर आपको पढ़ना क्या-क्या होता है भाई, एक तो आपका राजवंश है और इसके अलावा एक आपको आधुनिक जो है उसके अंदर पढ़ने की आवश्यकता पड़ती है। सबसे पहले जैसे अपने आधुनिक वाले पोर्शन के ऊपर चर्चा कर ले तो मुख्य मुख्य बातें जो है इनकी मैं वो ही आपको बताऊंगा, ज़्यादा आपका टाइम खराब नहीं करेंगे। आप अगर चैनल के ऊपर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके क्लास को शेयर जरूर कर देना और लास्ट तक देखना, अगर आपको अच्छी लगे तो ही आप लाइक करना और शेयर करना, ठीक है। देखो rajasthan इतिहास में हम सबसे पहले आधुनिक को चुनते हैं, सबसे पहले अपने आधुनिक को चुनते हैं। उसके बाद में मैं आपको जो राजवंश वगैरह है वो भी आपको करवाऊंगा, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है आपको। तो आधुनिक के अंदर सबसे पहले अपने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के ऊपर जाते हैं। rajasthan में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, rajasthan में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है इसके ऊपर चर्चा करते हैं। और rajasthan में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है इसमें पहले तो आपको कुछ एक बेसिक बातें जो है वो क्रांति से संबंधित पूछी जाती है, जो भारत के संदर्भ में भी आपसे पूछ सकते हैं। जैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का जो गवर्नर जनरल था जिसका नाम था लॉर्ड कैनिंग, ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल थे। क्रांति का जो प्रतीक चिन्ह है ये कमल और चपाती है, कमल और चपाती, कमल और चपाती ये क्रांति का प्रतीक चिन्ह है। इसके अलावा क्रांति की जो व्यूह रचना है, ये व्यूह रचना किसके द्वारा की गई है, तो व्यूह रचना नाना साहेब, नाना साहेब हो गए और एक इनके साथ में अजीजू मुल्ला, अजीजू मुल्ला, नाना साहेब और अजीजू मुल्ला खां के द्वारा क्रांति की व्यूह रचना रची गई थी। एक आपको क्रांति के फैक्ट में ध्यान रखना है कि इस समय जो महारानी थी, ब्रिटेन की महारानी जो थी, इस महारानी का नाम था विक्टोरिया।
जिस प्रकार से प्रश्न हर एक एग्जाम में पूछे गए हैं ना, उन्हीं के ऊपर मैं ज़्यादा फोकस करके ही बात करूंगा। जो जो प्रश्न पूछे गए हैं उनसे अपनी ज़्यादा रिलेटेड बात करेंगे, हो सकता है कि आपका भला हो जाए। अगर 10 प्रश्न आते हैं और 5-7 प्रश्न अगर इस क्लास में से आपको मिलते हैं तो आपके लिए दी बेस्ट है। और महारानी विक्टोरिया थी और कंपनी का जो प्रधान सेनापति था, कंपनी का प्रधान सेनापति, कंपनी का जो प्रधान सेनापति है इसका नाम है एनिसन। प्रधान सेनापति जो है जिसका नाम है एनिसन, एनिसन जो है ये कंपनी का प्रधान सेनापति है। इसके अलावा अपने rajasthan में क्रांति से संबंधित आप ध्यान रखना कि 1832 में rajasthan में एजीजी का पद सर्जित हुआ था, एजेंट टू गवर्नर जनरल का पद सर्जित हुआ था। और 1832 में एजीजी जो बनते हैं जिनका नाम था मिस्टर लोकेट, ये लोकेट जो है ये प्रथम एजीजी बनते हैं। प्रथम एजीजी यानी कि एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन बनते हैं? मिस्टर लोकेट बनते हैं 1832 के अंदर। 1857 में एजीजी कौन थे? 1857 के अंदर साथियों जो एजीजी है आपका, जिसका नाम हो जाएगा George Patrick Lawrence. George Patrick Lawrence जो थे ये आपके 1857 की क्रांति के समय rajasthan के अंदर क्या थे? एजीजी थे। इसके अलावा क्रांति के जब हम कारण पढ़ते हैं तो कारणों में आपको ज्यादा कोई लंबी चौड़ी बात नहीं ध्यान रखनी है। कारणों में एक आप ध्यान रख लेना सहायक संधि, एक तो कारणों में आप ध्यान रख लेना सहायक संधि। और सहायक संधि जो है, इस सहायक संधि पर rajasthan में जो हस्ताक्षर करने वाली पहली रियासत है जिसका नाम है भरतपुर। पहली जो रियासत है जिसका नाम है भरतपुर, और भरतपुर ने 29 सितंबर 1857 को संधि पर हस्ताक्षर किए थे। और भरतपुर के राजा का नाम था साथियों रणजीत सिंह। भरतपुर के जो राजा थे जिनका नाम अपने क्या था, तो जिनका नाम अपने था रणजीत सिंह। और rajasthan में सहायक संधि पर एक तो भरतपुर का नाम ध्यान रखना, एक आप अलवर का नाम भी ध्यान रख लेना। और अलवर का नाम आए तो आप बताना कि 14 नवंबर 1800, सॉरी ये यहाँ पे मैंने 57 लिख दिया था ना, 29 सितंबर 1803 है ये। और अलवर जो है वो 14 नवंबर 1803 के अंदर, 14 नवंबर 1803 के अंदर आपकी अलवर जो रियासत है इसने संधि की थी। और अलवर के जो राजा थे जिनका नाम था बख्तावर सिंह, बख्तावर सिंह अलवर के राजा थे। और बख्तावर सिंह अलवर के राजा है, और बख्तावर सिंह वाला भी आप ध्यान रखना, इन्होंने संधि जो है वो कब की है, तो 14 नवंबर 1803 में बख्तावर सिंह ने संधि की है। एक संधि जो सहायक संधि है ये तो है लॉर्ड वेलेजली की, लॉर्ड वेलेजली। इस समय तो गवर्नर जनरल अपने कौन से थे, लॉर्ड वेलेजली थे। और एक ऐसा ही शब्द आता है जिसको अपने कहते हैं अधीनस्थ, अधीनस्थ संधि या यूं कहें कि आश्रित पार्थ्य की नीति के तहत की जाने वाली संधि। और अधीनस्थ संधि या आश्रित पार्थ्य की नीति के तहत जो संधि की गई थी ये अपनी अधिकांश रियासतों ने संधियां 1817 और 18 के अंदर की थी। rajasthan की अधिकांश रियासतों ने संधियां ये अधीनस्थ या आश्रित पार्थ्य की नीति के तहत की जाने वाली संधियां हैं। इस समय गवर्नर जनरल जो थे जिनका नाम था साथियों हेस्टिंग्स, इस समय गवर्नर जनरल हेस्टिंग्स थे। और जो अधीनस्थ संधि है इसके अंदर आप ध्यान रखना कि सबसे पहले एक रियासत जिसका नाम था करौली, और करौली ने 9 नवंबर 1817 में संधि की थी। दूसरा नाम आता है, आप ध्यान रखना, दूसरा नाम है टोंक, और टोंक जो है ये आपकी 17 नवंबर 1817 को संधि करते हैं। और टोंक के बाद में आप एक और नाम ध्यान रखना कोटा, और कोटा में आप ध्यान रखना कि क्रांति, अ, कोटा में संधि करने, अ, कब की थी कोटा ने संधि, तो कोटा ने संधि जो है ये आपकी, अ, 26, अ, या 25 दिसंबर 1817 को की थी। करौली के राजा जो है जिनका नाम है हरबख्श पाल, करौली के राजा हरबख्श पाल के द्वारा संधि की गई है। टोंक के राजा जो है जिनका नाम है अमीर खां पिंडारी, अमीर खां पिंडारी rajasthan की एकमात्र मुस्लिम रियासत थी। rajasthan की एकमात्र कौन सी रियासत है? मुस्लिम रियासत, जिनके अमीर खां पिंडारी थे। और कोटा के अंदर जो थे जिनका नाम था उमेद सिंह, कोटा के उमेद सिंह ने संधि पर क्या कर लिए थे? हस्ताक्षर कर लिए थे। तो एक तो आप कारणों में सहायक संधियां ध्यान रखना, एक आप 1857 की क्रांति में जो तात्कालिक कारण है जिसको हम सैनिक कारण के नाम से भी जानते हैं, तात्कालिक कारण या यूं कहें कि जो सैनिक कारण है ये क्या था, तो ये था चर्बी वाले कारतूस, चर्बी वाले कारतूस, चर्बी वाले कारतूस, चर्बी वाले क्या थे? कारतूस थे। और चर्बी वाले कारतूसों का क्या सीन था कि पहले तो कौन से राइफल चलते थे? ब्राउन बेस राइफल थे। पहले तो एक राइफल था जिसका नाम था ब्राउन बेस राइफल, और ब्राउन बेस राइफल के स्थान पर बाद में फिर जो राइफल लागू किया था जिसका नाम था साथियों Enfield rifle. Brown base rifle के बाद में फिर एक राइफल लागू किया था जिसका नाम था एनफील्ड राइफल, जिसमें क्या लगी थी? गाय व सुअर की चर्बी लगी थी। और इसको चलाने से मना किसने किया था? तो कोलकाता की बैरकपुर छावनी का एक सेनापति था जिसका नाम था मंगल पांडे। और मंगल पांडे जो था, इस मंगल पांडे को फांसी कब होती है? तो मंगल पांडे को साथियों फांसी जो थी ये होती है आपकी 8 अप्रैल 1857 को मंगल पांडे को फांसी होती है। इसके अलावा अपने rajasthan का मंगल पांडे किसे कहते हैं, rajasthan का मंगल पांडे किसको कहा जाता है, यह भी आप ध्यान रखना कि rajasthan का मंगल पांडे कौन है। तो rajasthan का अपना जो मंगल पांडे जिनका नाम हो जाएगा साहब अमरचंद बांठिया। अमरचंद बांठिया जो है, अमरचंद बांठिया जो है ये आपके rajasthan के मंगल पांडे कहलाते हैं। साथ में अमरचंद बांठिया को क्रांति का भामाशाह कहा जाता है। क्रांति का भामाशाह किसको कहते हैं? अमरचंद बांठिया को क्रांति का भामाशाह कहते हैं, साथ में इनको नगर सेठ कहते हैं। और इनका जन्म जो है वो जोधपुर के अंदर हुआ था और इनको ग्वालियर में पेड़ से लटका कर जो है वो क्या दी गई थी, फांसी दी गई थी। इसके अलावा आप एक नाम क्रांति के अंदर और ध्यान रखना, और वो जो नाम है वो है तात्या टोपे। तात्या टोपे, तात्या टोपे जिसका मूल नाम था रामचंद्र पांडुरंगा। तात्या टोपे का मूल नाम जो था, जिसका नाम था रामचंद्र पांडुरंगा, ये तात्या टोपे का मूल नाम है। तात्या टोपे का मूल नाम क्या है? रामचंद्र पांडुरंगा, ये तात्या टोपे का मूल नाम है। देखो तात्या टोपे जो थे ये सबसे पहले भीलवाड़ा में आते हैं और भीलवाड़ा में इन्होंने रॉबर्ट्स की सेना के साथ में एक युद्ध किया था साहब, उस युद्ध का नाम था कुआड़ा का युद्ध। तात्या के अंदर आप ध्यान रखना कि तात्या को फांसी कहाँ पर होती है, तो तात्या को फांसी होती है शिवपुरी या सिपरी, शिवपुरी के अंदर, एमपी के अंदर इनको फांसी होती है, शिवपुरी में फांसी होती है। और ये जो इनको फांसी हुई थी शिवपुरी या सिपरी के अंदर, ये शिवपुरी के अंदर जो फांसी हुई थी, ये कौन सी नदी, यानी इनकी जो फांसी है वो कहाँ पर होती है, तो इनकी फांसी जो है वो शिवपुरी के अंदर इनकी क्या होती है, फांसी होती है तात्या टोपे को। और तात्या टोपे की फांसी की आलोचना किसके द्वारा की गई थी, तो इनकी फांसी की आलोचना जो है ये करते हैं आपके मेजर सावर्स जो थे, इन्होंने तात्या टोपे की फांसी की आलोचना की थी। तो ये कुछ बेसिक बातें हैं जिनका आप स्क्रीनशॉट लीजिए। उसके बाद में rajasthan की जो छावनियां और पॉलिटिकल एजेंट है उनकी भी मैं बेसिक बातें आपको जल्द ही बताऊंगा। अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है, आपको फैक्ट पसंद आ रही है, समझ में आ रहा है, भाई ज़्यादा हम आराम आराम से तो पढ़ नहीं सकते, तो जिस लय के अंदर चल रहे हैं उस लय के अंदर पढ़ेंगे। और मैं कहता हूं कि दो घंटे में rajasthan history सलटा दूंगा। चलो स्क्रीनशॉट लो, ले लिया स्क्रीनशॉट। आगे देखो, मिटा दो इसको। इसके अलावा आपको rajasthan में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में क्या-क्या चीजें जो है वो ध्यान में रखनी होती है, उन सभी फैक्टों पे चर्चा जो है वो करेंगे। देखो अपने एक तो 1857 की जो क्रांति है, इस 1857 की क्रांति में आपको ध्यान रखना है कि क्रांति के समय rajasthan में 6 छावनी थी। rajasthan में कितनी छावनी थी? तो rajasthan में क्रांति के समय 6 छावनी थी। rajasthan में क्रांति के समय छावनियां कितनी हैं? 6 है। और आप इनको याद रखना, ए नानी मेरो ब्याह कौन देखियो, ए नानी मेरो ब्याह देखियो या कौन देखियो की लिख दियो चे, ए नानी मेरो ब्याह देखियो। तो ए से हो जाएगा आपका एरिनपुरा, ए से एरिनपुरा हो जाएगा, ना से हो जाएगा नसीराबाद, ना से हो जाएगा आपका नसीराबाद, और फिर नी आया तो नी से हो जाएगा नीमच, फिर ब्याह आया तो ब्याह से हो जाएगा ब्यावर, फिर दे आया तो दे से हो जाएगा देवली, और फिर ख आया तो ख से हो जाएगा खेरवाड़ा। इनमें से आप ध्यान रखना कि क्रांति के समय दो ऐसी छावनियां थी, एक तो खेरवाड़ा और एक ब्यावर, इन्होंने क्रांति में भाग नहीं लिया था, इन्होंने क्रांति में भाग नहीं लिया था। ब्यावर और खेरवाड़ा जो है इनके द्वारा क्रांति में भाग नहीं लिया जाता है। तो फिर क्रांति में भाग लेने वाली टोटल तो rajasthan में 6 छावनी थी, और क्रांति में कितनी थी? तो क्रांति में साथियों, क्रांति में जो छावनी हो जाएगी ये आपकी 4 ही हो जाएगी। और 4 कौन कौन सी? तो एक तो एरिनपुरा, एक नसीराबाद, एक नीमच और एक देवली। ये 4 ही आपको छावनी याद रखनी है। और इसके अलावा आपको क्रांति में ध्यान रखना है, जैसे सबसे पहले अपने एक नंबर पे नाम आता है नसीराबाद का, नसीराबाद। इसके अलावा आप ध्यान रखना नीमच का, नीमच का। देवली वाली भी कोई ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, देवली वाली वही हो जाएगी, जो नीमच वाले होंगे वही देवली के अंदर आ जाएंगे। और देवली के बाद में आपको ध्यान रखना है साहब एरिनपुरा का, देवली के बाद में एरिनपुरा का ध्यान रखना है। एरिनपुरा के बाद में फिर आप एक युद्ध को ध्यान रख लेना, और उस युद्ध का नाम है साहब बिठोड़ा का युद्ध। और उसके बाद में आपको ध्यान रखना है कोटा का, कोटा का जो है इसका भी आपको खास तौर से ध्यान रखना है। सबसे पहले अपने किसकी बात करते हैं? नसीराबाद की। नसीराबाद आपका अजमेर के अंदर पड़ता है। नसीराबाद कहाँ पड़ता है? अजमेर के अंदर पड़ता है। नसीराबाद में क्रांति की शुरुआत होती है 28 मई को, नीमच में क्रांति होती है 3 जून को, देवली में क्रांति होती है 5 जून को, एरिनपुरा में क्रांति जो है वो 21 अगस्त को होती है, 21 अगस्त को होती है। बिठोड़ा के अंदर जो युद्ध हुआ था वो 8 सितंबर को हुआ था, और कोटा में क्रांति साहब 15 अक्टूबर को आपकी क्रांति हुई थी। सबसे पहले नसीराबाद जो है ये यहाँ से क्रांति की क्या होती है, शुरुआत होती है। नसीराबाद से क्रांति की शुरुआत होती है। नसीराबाद सबसे क्या है, शक्तिशाली छावनी है। rajasthan की सबसे शक्तिशाली छावनी किसको माना गया है? नसीराबाद को rajasthan की सबसे शक्तिशाली छावनी माना गया है। नसीराबाद के अंदर क्रांति का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो नेतृत्व क्रांति का नसीराबाद में जो है ये आपके, अ, बख्तावर सिंह के द्वारा नसीराबाद के अंदर क्रांति का नेतृत्व किया गया था। और नसीराबाद में सैनिक टुकड़ियां कौन-कौन सी थी? तो नसीराबाद में सैनिक टुकड़ी जो है ये आपकी हो जाएगी, सैनिक टुकड़ी जो है ये 15वीं नेटिव इन्फेंट्री और एक हो जाएगी 30वीं नेटिव इन्फेंट्री। ये दोनों कहाँ पर थी? नसीराबाद छावनी में। नीमच आपका पड़ता है एमपी के अंदर, मध्य प्रदेश में क्या पड़ता है? नीमच पड़ता है। नीमच में 3 जून 1857 को क्रांति होती है। और नीमच के अंदर क्रांति का नेतृत्व जो है वो किसके द्वारा किया जाता है? तो एक तो मोहम्मद अली बेग हो जाएगा, मोहम्मद अली बेग, मोहम्मद अली बेग, एक तो यहाँ पे मोहम्मद अली बेग हो जाएगा और मोहम्मद अली बेग के अलावा एक यहाँ पे हो जाएगा साहब हीरा लाल। हीरा लाल और मोहम्मद अली बेग का संबंध नीमच से है। और साथ में नीमच नाम आए तो आप एक कर्नल अबोट का नाम भी खास तौर से ध्यान रखना भाई। कर्नल अबोट जो थे इन्होंने हिंदू और मुस्लिम जो सैनिक थे उनसे गीता व कुरान की उनको शपथ दिलाई थी कि आप हमेशा अंग्रेजी शासन के प्रति क्या रहोगे, वफादार रहोगे। ऐसा किसने कहा था? ऐसा कर्नल अबोट ने कहा था। साथ में नीमच के अंदर आप ध्यान रखना कि नीमच से भागे 40 जो अंग्रेज परिवार थे, 40 अंग्रेज परिवार जो थे, इन 40 अंग्रेज परिवारों को अपने स्वरूप सिंह जो थे, इन्होंने स्वरूप सिंह जो है इन्होंने कहां पर शरण दी थी? तो स्वरूप सिंह ने इन 40 अंग्रेज परिवारों को जो है वो आपके 40 अंग्रेज परिवारों को स्वरूप सिंह ने जग मंदिरों में शरण दी थी। जग मंदिर जो है ये आपके, अ, पिछोला झील के किनारे बनी है, इन जग मंदिरों में, अ, शरण दी थी। इसके अलावा देवली के अंदर तो सेम टू सेम वही रहेगा ना कि देवली के अंदर मोहम्मद अली बेग और हीरालाल जिन्होंने नीमच के अंदर विद्रोह किया था, नीमच वाले क्रांतिकारी ही, अ, देवली जो है इस देवली के, अ, देवली को लूटते हैं। एरिनपुरा के अंदर आप नेतृत्वकर्ताओं में नाम ध्यान रखना, एक तो तिलक राम, एक तो नाम आता है तिलक राम, एक नाम आता है मोती खां, एक नाम तिलक राम, एक नाम आता है मोती खां और एक नाम आता है शीतल प्रसाद, शीतल प्रसाद नाम आता है। इनका संबंध जो है वो कहाँ से है? तो इनका संबंध जो है वो साथियों आपके एरिनपुरा से है। और साथ में आप ध्यान रखना कि जो एरिनपुरा है यहाँ पर सैनिक टुकड़ी कौन सी थी, तो यहाँ पर सैनिक थे साहब जोधपुर लीजियन के सैनिक थे। यहाँ पर जोधपुर लीजियन के सैनिक थे। जोधपुर लीजियन के सैनिक जो है वो कहाँ पर थे, तो जोधपुर लीजियन के सैनिक जो है ये आपके हो जाएंगे एरिनपुरा से संबंधित हो जाएंगे। और साथ में आप ध्यान रखना कि एरिनपुरा कहाँ पर पड़ता है, तो एरिनपुरा पाली के अंदर पड़ता है। और एरिनपुरा में एक नाम आप ध्यान रखना शिवनाथ सिंह का। शिवनाथ सिंह जो थे, इस शिवनाथ सिंह ने एक नारा दिया था, चलो दिल्ली मारो फिरंगी। चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा किसने दिया था, तो चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा जो है वो साथियों आपके दिया जाता है रघुनाथ शिवनाथ सिंह के द्वारा। अब आप कहोगे कि सर छोटे लिख रहे भाई, मोटा लिख कौन सका, ई खातर कौन लिख सका कि आपने कन व्हाइट बोर्ड है, आपने कन डिजिटल हो तो, तो आप आगे पीछे कर लेता, व्हाइट बोर्ड है तो फिर मिटाना फिर लिखना फिर मिटाना फिर लिखना, फिर थे भी इरिटेट होने लग जाओगा, तो करके मैं कि एक छोटा छोटा लिखने ला रहा हूँ। तो एरिनपुरा जो है इसके बाद में बिठोड़ा का युद्ध 8 सितंबर को हुआ था। इस बिठोड़ा के युद्ध में एक तरफ तो ओनाड सिंह थे, ओनाड सिंह जो तख्त सिंह का सेनापति, और ओनाड सिंह के साथ में कौन थे, हितकोट थे, और हितकोट मेक मोशन का सेनापति था। और युद्ध किसके साथ में हुआ था, तो इनका युद्ध हुआ था कुशाल सिंह चंपावत, या फिर यूं कहें कि कुशाल सिंह चंपावत कह लो, चाहे आप क्रांतिकारी कह लो। और इसमें कुशाल सिंह चंपावत की क्या होती है, विजय होती है। एक फिर युद्ध और हुआ था 18 सितंबर को, और 18 सितंबर को कौन सा युद्ध होता है, चेलावास का, या जिसको अपने गोरे काले का युद्ध कहते हैं। चेलावास का युद्ध या गोरे काले का जो युद्ध है, गोरे काले का जो युद्ध है, इसका संबंध आपके किससे हो जाएगा, तो बिट अपने एरिनपुरा क्रांति से संबंधित हो जाएगा, जिसमें आपके एक तो एक तरफ तो थे जो मेक मोशन है ये खुद थे, एक तरफ तो मेक मोशन थे, और दूसरी तरफ जो है वो कौन से हो जाएंगे, तो दूसरी तरफ साथियों आपके हो जाएंगे क्रांतिकारी और कुशाल सिंह चंपावत। और इस युद्ध के अंदर कुशाल सिंह चंपावत जो है इसने मेक मोशन की गर्दन काट दी थी। कुशाल सिंह चंपावत ने मेक मोशन की गर्दन काट दी थी, जिसके कारण कुशाल सिंह चंपावत के ऊपर राजद्रोह का केस डाला गया था। और इसकी जांच के लिए एक आयोग का गठन किया गया था जिसका नाम था टेलर आयोग, और टेलर आयोग ने कुशाल सिंह चंपावत को निर्दोष बता दिया था। और कोटा जो है इसमें 15 अक्टूबर को हुआ था। और कोटा में आप ध्यान रखना कि नेतृत्वकर्ता कौन थे, कोटा में थे एक तो जयदयाल, जयदयाल और एक थे मेहराब खां। एक जयदयाल और एक कौन से है, मेहराब खां। इन दोनों का संबंध कहाँ से है, कोटा से है। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, उसके बाद में मैं थोड़ा नीचे नहीं लिखेंगे ज़्यादा, स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद में आगे बताता हूं मैं आपको बात। मिटा दूं क्या? हाँ, साथ साथ आप स्क्रीनशॉट लेते रहना।
आज तक जितने प्रश्न पूछे गए ना क्रांति से संबंधित, मैं उन्हीं फैक्टों पे चर्चा कर रहा हूं, सभी किसी ना किसी एग्जाम के अंदर जो है वो प्रश्न पूछे गए हैं। आगे देखो, अपने जो कोटा की बात कर रहे हैं ना, कोटा में जयदयाल और मेहराब खान थे। तो कोटा के अंदर जो है, कोटा में 15 अक्टूबर को आपका जो विद्रोह हुआ था, कोटा के अंदर 15 अक्टूबर को क्या होता है, विद्रोह होता है, जिसमें नेतृत्वकर्ता जयदयाल, जयदयाल और एक इसमें नेतृत्वकर्ता मेहराब खां थे। एक जयदयाल था और एक मेहराब खां, ये दोनों कहाँ से संबंधित है, तो कोटा से संबंधित है। जयदयाल और मेहराब खां, इन दोनों का संबंध जो है वो आपके कोटा से हो जाएगा। और कोटा के इस समय जो राजा थे जिनका नाम था राम सिंह, कोटा के राजा का नाम क्या था, राम सिंह नाम था। और राम सिंह को इन दोनों ने बंदी बनाया था और साथ में मेजर बर्टन जो थे, इस बर्टन की भी गर्दन काट ली थी। और मेजर बर्टन की जो है वो गर्दन कौन काट लेते, जयदयाल और मेहराब का। फिर कोटा के ऊपर रॉबर्ट्स के नेतृत्व में आक्रमण होता है और इस दौरान अंग्रेजों का साथ जो है वो करौली के मदन पाल ने दिया था। अंग्रेजों का साथ किसने दिया था साहब, तो अंग्रेजों का साथ करौली के मदन पाल जो है इनके द्वारा अंग्रेजों का साथ दिया जाता है, जिसके कारण जो करौली रियासत थी इसमें तोपों की संख्या जो है वो बढ़ा दी थी और 13 से बढ़ाकर कितनी कर दी, 17 कर दी। कोटा में 17 से घटाकर 13 कर दी थी। साथ में हम बात कर रहे थे ना कुशाल सिंह चंपावत की। इस कुशाल सिंह चंपावत में आप ध्यान रखना कि एक तो कुशाल सिंह चंपावत की जो कुल देवी है, कुल देवी कुशाल सिंह चंपावत की भी है और साथ में किसकी है, क्रांति की भी कुल देवी है और क्रांति की भी देवी है, सॉरी कुल देवी तो कुशाल सिंह की है, क्रांति की देवी है, जिसका नाम था सुगाली माता। और सुगाली माता जो है इसके 10 सिर चौपन हाथ है। सुगाली माता जिनके 10 सिर है और इनके चौपन क्या है साहब, चौपन इसके हाथ है। 10 सिर है सुगाली माता के और चौपन हाथ कौन सी माता के है, सुगाली माता के है। इसके अलावा आप ध्यान रखना कि जो कुशाल सिंह चंपावत जो था, इन्होंने आत्मसमर्पण कहां पर किया था, अंग्रेजों के सामने आत्मसमर्पण इन्होंने किया था। और कहां पर किया था, तो नीमच के अंदर इन्होंने आत्मसमर्पण किया था। और कुशाल सिंह चंपावत जो है, पहले तो ये भागकर कहाँ गए थे, तो पहले तो ये अपने कोठारिया के रावत जोध सिंह के पास में जाते हैं। कोठारिया रावत जोध सिंह के पास में जाते हैं। कोठारिया के रावत जिनका नाम क्या था, जोध सिंह था, इनके पास में जाते हैं। और यहां से फिर भागकर किसके पास में गए थे, तो यहां से भागकर सलूम्बर में जाते हैं। और सलूम्बर में किसके पास में जाते हैं, सलूम्बर में केसरी सिंह के पास में जाते हैं। एक आपको क्रांति में और फैक्ट ध्यान रखना है कि क्रांति के समय कौन सी रियासत का कौन सा पॉलिटिकल एजेंट था और उस रियासत के राजा का नाम जो है ये भी आपको खास तौर से ध्यान रखना है। जैसे मैं अगर बात करूं, रियासत एक थी जिसका नाम था कोटा, और कोट के लगता है बटन तो कोटा के हो जाएंगे ब्रिटन, और राजा का नाम हो जाएगा साहब राम सिंह। और राम सिंह जो है वो कोटा के राजा हो जाएंगे। राम सिंह सेकंड है, वैसे सेकंड कर लेना, सेकंड जो है वो राम, राम सिंह सेकंड कोटा के राजा हो जाएंगे। कोटा के अलावा एक रियासत आती है आपकी जिसका नाम आता है जोधपुर, और जोधपुर के जो पॉलिटिकल एजेंट थे जिसका नाम था मेक मोसन, और जोधपुर का जो राजा था जिसका नाम था तख्त सिंह, ये जोधपुर के राजा है। इसके अलावा कोटा हो गया, जोधपुर हो गया, और इसके अलावा आप ध्यान रखना भरतपुर, और भरतपुर के अंदर आप ध्यान रखना कि भरतपुर, भरतपुर जो है इसका हो जाएगा मोरिसन, मोरिसन और जसवंत सिंह राजा हो जाएंगे। और भरतपुर का जो राजा था जसवंत सिंह है, ये नाबालिग था। क्रांति के समय कौन सी रियासत का राजा नाबालिग था? तो भरतपुर का राजा नाबालिग हो जाएगा। इसके अलावा जयपुर, जयपुर का कौन सा हो जाएगा? तो जयपुर का ईडन हो जाएगा। और राजा कौन से हो जाएंगे? तो जयपुर के राजा भी राम सिंह ही थे। इसके अलावा जो आपके एक रियासत आती है जिसका नाम आता है उदयपुर, उदयपुर कहो या मेवाड़ कह लो, उदयपुर या मेवाड़ के जो पॉलिटिकल एजेंट थे जिनका नाम था साहब सावर्स, और मेवाड़ के राजा का नाम क्या हो जाएगा? तो राजा का नाम हो जाएगा स्वरूप सिंह। जयपुर और एक है आपकी कोटा, कोटा जो है इसके हो जाए, कोटा तो लिख दिया आपने ना, हाँ कोटा लिख दिया, सिरोही बच गया, सिरोही, सिरोही, सिरोही का साहब जेडी होल है, और सिरोही के राजा जिनका नाम क्या था, शिव सिंह सिरोही के राजा का नाम था। इनमें से कोटा और जयपुर के अंदर जो है वो जन विद्रोह हुआ था। कोटा और जयपुर के अंदर कौन सा विद्रोह हुआ था? जन विद्रोह हुआ था। और अपने एक बीकानेर के राजा थे क्रांति के समय में, और बीकानेर के जो राजा थे जिनका नाम था सरदार सिंह, और सरदार सिंह जो थे ये एक ऐसे राजा थे जो अपनी सेना रियासत से बाहर बडालू पंजाब लेकर गए थे। ये इतनी बातें आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के अंदर याद रखनी ही है। प्रश्न इसी में से आएगा, मैं वादा करता हूं, गारंटी लेता हूं, मैं, मैं एक बार फिर बोल रहा हूं कि प्रश्न आएगा, यहीं से आएगा, क्रांति में से बाहर प्रश्न नहीं पूछेंगे। और मैं फिर वीडियो बनाने आऊंगा आपको, बारह तारीख का आपका पेपर है या ग्यारह का पेपर है, बारह तारीख को अगले दिन फिर मैं आपका, आपके सामने वीडियो बना के आऊंगा और उसमें बताऊंगा कि ये मैंने यहां करवाया था और ये प्रश्न आया है, सोच लो। उसके बाद में अगला अपना जो टॉपिक है वो हो जाएगा प्रजामंडल। स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका। अगला आपका जो टॉपिक है जिसका नाम है प्रजामंडल। प्रजामंडल, प्रजा का मतलब होता है जनता और मंडल का मतलब होता है सब संगठन। प्रजा का मतलब क्या होता है? तो प्रजा का मतलब होता है जनता और मंडल का मतलब होता है संगठन। जनता का संगठन प्रजामंडल कहलाता है। और आप ध्यान रखना कि उन्नीस सौ अड़तीस में कांग्रेस का एक अधिवेशन हुआ था और कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन था? तो कांग्रेस का हरिपुरा अधिवेशन था। कांग्रेस का हरिपुरा अधिवेशन था। और जो कांग्रेस का हरिपुरा अधिवेशन हुआ था इसमें किसकी मांग की गई थी? तो इसमें साहब प्रजामंडल की मांग की गई थी। प्रजामंडल की मांग, प्रजामंडल की मांग सबसे पहले जो है वो कहां पर होती है? तो कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन था? हरिपुरा अधिवेशन था, जिसमें प्रजामंडल की सबसे पहले क्या होती है? मांग होती है। अब आप प्रजामंडलों में ध्यान रखना, सबसे पहले 1931 के प्रजामंडल, 1931 में एक तो है जयपुर, और जयपुर के जो संस्थापक थे जिनका नाम था कपूर चंद पाटनी या कर्पूर चंद पाटनी जो थे, ये जयपुर के संस्थापक थे, जयपुर प्रजामंडल के संस्थापक थे। फिर बाद में जयपुर का पुनर्गठन हुआ था और जयपुर का पुनर्गठन जो है ये 1936-37 के अंदर होता है। कौन करते हैं? जमनालाल बजाज करते हैं। जमनालाल बजाज जो है ये जयपुर प्रजामंडल का पुनर्गठन करते हैं। और जयपुर जो प्रजामंडल है, इस जयपुर के अंदर जन जागृति किसने फैलाई थी? तो जन जागृति जो है ये अर्जुन लाल सेठी ने फैलाई थी। जयपुर के अंदर जन जागृति अर्जुन लाल सेठी के द्वारा फैलाई गई है। जयपुर में जन जागृति अर्जुन लाल सेठी ने फैलाई थी। एक तो इकतीस में जयपुर है और एक इकतीस में है बूंदी, जयपुर हो गया। एक है आपका बुक, जयपुर हो गया तो बूंदी भी हो गया है ना, बूंदी भी, बूंदी हो गया। और बूंदी, बुंदा मीणा के नाम पर इसका नाम बूंदी पड़ा था। और बूंदी के हो जाएंगे कांतिलाल, कांतिलाल बूंदी के जो संस्थापक है जिनका नाम साहब क्या हो जाएगा? कांतिलाल हो जाएगा। इकतीस में जयपुर बूंदी है। उसके बाद में 1934 का ध्यान रखना, 1934 में मारवाड़, और जब भी नाम मारवाड़ का आए तो फिर नाम जय नारायण व्यास का आता है। जब भी नाम मारवाड़ का आता है तो नाम फिर जयनारायण व्यास का आता है। और जयनारायण व्यास का नाम ही याद रखना है तो फिर इसकी पुस्तक भी याद रखनी है। और जयनारायण व्यास ने कौन कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो एक तो हो जाएगी मारवाड़ की अवस्था, मारवाड़ की अवस्था, एक तो इनकी पुस्तक है जिसका नाम है मारवाड़ की अवस्था, और एक इनकी पुस्तक है पोपा बाई की बोल, पोपा बाई की पोल, ये इनकी दो पुस्तकें हो जाएगी। इसके अलावा एक तो चौंतीस में मारवाड़ हो गया और एक चौंतीस में हो जाएगा फिर हड़ौती, और हड़ौती का हो जाएगा नैनू राम, नैनू राम शर्मा। इनका संबंध कहां से है? हाड़ौती से है। हाड़ौती इकतीस हो गया, चौंतीस हो गया, फिर 1936 का ध्यान रख लेना। 36 में एक तो आपका बीकानेर है, और बीकानेर नाम आता है तो नाम मगाराम वैद का आता है, मगाराम वैद। जब नाम बीकानेर का आता है तो मगाराम वैद का आता है। बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना आपकी कहां पर हुई थी? कोलकाता के अंदर स्थापना होती है। 36 में एक है आपका धौलपुर, 36 में कौन है? धौलपुर है। और धौलपुर है तो फिर आप बताना कि धौलपुर में कौन है? ज्वाला प्रसाद जिज्ञासु और कृष्णदत्त पालीवाल, कृष्णदत्त पालीवाल, ये दोनों कहां पर हैं? तो ये दोनों हो जाएंगे आपके धौलपुर में। 36 के बाद में 1938, 38 में एक तो हो जाएगा आपका भरतपुर, और भरतपुर का हो जाएगा हरि नारायण, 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 हरि नारायण हो जाएगा भरतपुर। अ, सॉरी, भरतपुर का किशन लाल है, अलवर का हरि नारायण है। किशन लाल भरतपुर के हैं और अलवर का हरि नारायण है। अलवर का हो जाएगा हरि नारायण, हरि नारायण। और एक आपका मेवाड़, मेवाड़ के तो वर-, वर्मा जी है, माणिक्यलाल, माणिक्यलाल वर्मा जी। और इनके साथ में एक बंदा था जिसका नाम था भूरेलाल बया, भूरेलाल बया, भूरेलाल बया, ये इनके साथ में थे। मेवाड़ की तो आप तारीख भी ध्यान रखना, 24 अप्रैल है 1938 है। और नाम फिर आप बलवंत सिंह मेहता का भी ध्यान रखना, बलवंत सिंह मेहता के घर में मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना होती है और ये बलवंत सिंह इसके अध्यक्ष भी बनते हैं। और माणिक्यलाल वर्मा तो इनकी पुस्तक ध्यान रखना, और माणिक्यलाल वर-, वर्मा की पुस्तक जिसका नाम हो जाएगा मेवाड़ का वर्तमान शासन, मेवाड़ का वर्तमान, वर्तमान शासन, वर्तमान शासन, और एक हो जाएगा मेवाड़ वासियों से अपील, मेवाड़ वासियों से अपील, मेवाड़ का वर्तमान शासन और मेवाड़ वासियों से अपील, ये दोनों आपकी, अ, किसकी पुस्तक हो जाएगी? माणिक्यलाल वर्मा की हो जाएगी। तो भरतपुर हो गया, अलवर हो गया, मेवाड़ हो गया और एक शाहपुरा। 38 में एक और है, और 38 में अगला है शाहपुरा, नाम आता है रमेश चंद्र। शाहपुरा प्रजामंडल के संस्थापक रमेश चंद्र है। पहले आप स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद में हम 39 के वाले की बात करते हैं, फिर 42 वाले की बात, फिर 44, फिर 45, 46 की बात करते हैं। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। हम्म, मिटा दूं इसको, शाबाश, बहुत बढ़िया।
उसके बाद में देखो उन्नीस सौ उनचालीस, और उन्नीस सौ उनचालीस के अंदर आप ध्यान रखना एक तो करौली का नाम, और करौली के साथ में फिर नाम ध्यान रखना त्रिलोकचंद। करौली प्रजामंडल के संस्थापक तो त्रिलोकचंद थे। और करौली के अंदर आप करौली के अलावा कोटा, फिर नैनूराम दोबारा आ गया, किशनगढ़, किशनगढ़, फिर कांतिलाल दोबारा आ गया, और फिर आप ध्यान रखना एक नाम और सिरोही, और सिरोही गोकुल भाई, गोकुल भाई भट्ट, सिरोही के हो जाएंगे गोकुल भाई भट्ट, और सिरोही के गोकुल भाई भट्ट हो जाएंगे। और आप सिरोही वाला ध्यान रखना कि स्थापना मुंबई के अंदर हुई थी। और उन्नीस सौ बयालीस में कुशलगढ़, कुशलगढ़, और कुशलगढ़ का हो जाएगा भंवरलाल सराफ, भंवरलाल सराफ, ये हो जाएंगे आपके कुशलगढ़ के भंवरलाल सराफ। तिरालीस में बांसवाड़ा, और बांसवाड़ा आ गया तो आप नाम बताना भूपेंद्र नाथ का, बांसवाड़ा के साथ आप भूपेंद्र नाथ का नाम बताना। उन्नीस सौ चौवालीस डूंगरपुर, और डूंगरपुर के अंदर आप बताना भोगीलाल पांड्या। और डूंगरपुर की एक घटना है जिसका आपको खास तौर से ध्यान रखना है, रास्तापाल, रास्तापाल कांड। और रास्तापाल में एक पाठशाला थी जिसके संरक्षक कौन थे? नाना भाई, नाना भाई थे या नाना भाई कांट थे, खांट। और एक यहां पर अध्यापक थे जिनका नाम था सेगा भाई। एक यहां पर भील बालिका थी जिसका नाम था कालीबाई। इन सभी का नाम जो है वो आप ध्यान रख लेना। डूंगरपुर हो गया चौवालीस में, फिर पैंतालीस में आपको ध्यान रखना है प्रतापगढ़।
और प्रतापगढ़ का हो जाएगा चुन्नीलाल। जैसलमेर मीठालाल, जैसलमेर का हो जाएगा मीठालाल। और जैसलमेर का नाम आए तो आप नाम बताना सागरमल गोपा का, सागरमल गोपा। और जब कभी भी इनका नाम देखने को मिले तो आप बताना कि भाई इनकी एक तो थी आजादी के दीवाने, आजादी के दीवाने इनकी पुस्तक है। एक जैसलमेर में गुंडा राज, जैसलमेर में गुंडा राज, आजादी के दीवाने जैसलमेर में गुंडा राज हो जाएगा। और एक हो जाएगा रघुनाथ सिंह का मुकदमा, रघुनाथ सिंह का मुकदमा। ये किताबें सागरमल गोपा की ध्यान रख लेना। और इन पर जिस पुलिस अधिकारी ने अत्याचार किए थे उस अत-, पुलिस अधिकारी का नाम था गुमान सिंह। 1946 में झालावाड़ हो जाएगा और झालावाड़ के हो जाएंगे मांगीलाल। देखो 90% प्रजामंडल में से प्रश्न इतने में से ही आता है। मैं गारंटी लेता हूं कि लगभग आपके एग्जाम में प्रजामंडल इससे बाहर नहीं पूछेगा। और मैं फिर बोल रहा हूं कि मैं वीडियो बनाऊंगा दोबारा कि मैं अपना ये प्रश्न आया है तो स्क्रीनशॉट लो इसका, फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, आगे देखो, इसको मिटा देते हैं और अगला अपना जो टॉपिक है वो हो जाएगा rajasthan में किसान आंदोलन। किसान आंदोलन से जिस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं ना, उन्हीं के ऊपर अपनी चर्चा करेंगे। ज्यादा लंबी चौड़ी बातें अपने किसान आंदोलनों के अंदर नहीं पड़ेंगी। देखो rajasthan में जो किसान आंदोलन हुए हैं इनमें अपने सबसे पहले सबसे जो लंबे समय तक चलने वाला जो किसान आंदोलन था जिसका नाम था अपने बिजोलिया, तो अपने सबसे पहले बिजोलिया के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। बिजोलिया किसान आंदोलन, सबसे पहले अपने बिजोलिया किसान आंदोलन की चर्चा कर लेते हैं। और बिजोलिया अपना भीलवाड़ा में है, भीलवाड़ा के अंदर है बिजोलिया। और बिजोलिया अपना ऊपरमाल की जागीर में है, बिजोलिया भीलवाड़ा में है। और ऊपरमाल की, अ, जागीर के अंदर क्या पड़ता है, तो ऊपरमाल की जागीर में पड़ता है आपका बिजोलिया ठिकाना। और बिजोलिया के अंदर जो है वो धाकड़ जाति के लोग थे। कौन सी जाति के लोग थे, तो धाकड़ जाति के लोग बिजोलिया के अंदर थे। और धाकड़ जाति के लोगों से, अ, 84 प्रकार के कर लिए जाते थे। 84 प्रकार के धाकड़ जाति के लोगों से क्या लिए जाते थे, अ, टैक्स या कर जो है वो लिए जाते थे। और <clears throat> साथ में बिजोलिया जो है, इस बिजोलिया के अंदर आप ध्यान रखना कि अठारह सौ चौरानवे में यहाँ के जो ठाकुर बनते हैं जिनका नाम था, अ, राव कृष्ण सिंह, यहाँ के जो ठाकुर बनते हैं जिनका नाम था राव कृष्ण सिंह। और कृष्ण सिंह जो थे इन्होंने किसानों से अत्यधिक कर लिया था। एक आप बिजोलिया के जो संस्थापक है इनका नाम भी ध्यान रखना, और बिजोलिया के संस्थापक साथियों अशोक परमार हो जाएंगे। अशोक परमार बिजोलिया के संस्थापक हो जाएंगे। बिजोलिया, अ, के जो ठिकानेदार बनते हैं जिनका नाम था राव कृष्ण सिंह, और कृष्ण सिंह ने किसानों से अत्यधिक टैक्स लिए थे, और जिसके विरोध में अठारह सौ सत्तानवे में एक गांव था, और अठारह सौ सत्तानवे में उस गांव का नाम था, अ, अपने गिरधरपुर, गिरधरपुर या गिरधरपुरा। जो गिरधरपुरा गांव था उस गांव में गंगाराम धाकड़ के पिता के मृत्यु भोज पर किसान इकट्ठे हुए थे, और यहां से राव कृष्ण सिंह की शिकायत करने के लिए गिरधरपुरा गांव से दो आदमी चुने थे। एक का नाम तो नानजी पटेल था और एक आदमी का नाम था ठाकरी पटेल। इन दोनों को <clears throat> अपने शिकायत के लिए किसके पास में भेजा था? फतेह सिंह के पास में। और फतेह सिंह जो है इसने इनकी बात सुनकर बिजोलिया की जांच के लिए किसको भेजा था? हमीद हुसैन को भेजा था। और हमीद हुसैन जो थे इन्होंने बिजोलिया की जांच करके रिपोर्ट तैयार की थी और रिपोर्ट तैयार करके जो है वो उदयपुर भेज दी, लेकिन फतेह सिंह ने उस पर किसी भी प्रकार का ध्यान नहीं दिया, जिसके कारण जो नानजी पटेल और ठाकरी पटेल थे इनको, अ, इनके, अ, बिजोलिया प्रवेश पर कृष्ण सिंह जो थे इन्होंने इनके बिजोलिया प्रवेश पर ही क्या लगा दी थी? रोक लगा दी थी। और तब इसने एक नया कर शुरू किया था उन्नीस सौ तीन में, और उस कर का नाम है चौरी, अ, कर। और चौरी कर जो है ये किसान की पुत्री की शादी पर, पुत्री की शादी पर, पुत्री की शादी पर जो है वो पांच रुपए जो है वो नगद लिए जाते हैं। इस कर को कौन सा कर कहा जाता है? चौरी कर कहा जाता है। हालांकि चौरी कर का विरोध भी किया गया था, उन्नीस सौ चार के अंदर चौरी कर को आधा कर दिया जाता है। उन्नीस सौ छह में कृष्ण सिंह की मृत्यु होती है, और कृष्ण सिंह की जब उन्नीस सौ छह में मृत्यु हुई थी तो नया ठिकानेदार बना था जिसका नाम था पृथ्वी सिंह। और पृथ्वी सिंह ने ठिकानेदार बनने के बाद में तलवार बंदाई कर लागू किया था, तलवार बंदाई कर लागू किया था, तलवार बंदाई कर पृथ्वी सिंह ने लागू किया था। और इस पृथ्वी सिंह का विरोध जो था वो किसने किया था? तो पृथ्वी सिंह का विरोध अपने एक तो साधु सीताराम दास थे, एक तो साधु सीताराम दास थे और एक अपने फतेहकरण चारण थे, फतेहकरण चारण, फतेहकरण चारण थे, और एक इनके साथ में थे ब्रह्मदेव। इन्होंने इस पृथ्वी सिंह का विरोध किया तो पृथ्वी सिंह ने इनको जेल में डाल दिया था। उन्नीस सौ चौदह में पृथ्वी सिंह की भी मृत्यु हो जाती है और ठिकानेदार जो है वो कौन बनता है, तो बिजोलिया का नया ठिकानेदार बना था केसरी सिंह। और साथियों केसरी सिंह नाबालिग था, जिसके कारण जो पूरा का पूरा कार्यभार था वो किसने संभाला था, अमर सिंह राणावत ने। पूरा सिस्टम कौन संभालने लगा, अमर सिंह राणावत जो थे। ये बिजोलिया का जो सिस्टम था, ये प्रशासन जो था, इसको संभालने लगते हैं अमर सिंह राणावत। और इसी बीच 1916 में <clears throat> Vijay Singh Pathik जो है, ये विजय सिंह पथिक साधु सीताराम दास के कहने पर, किसके कहने पर, साधु सीताराम दास के कहने पर कहाँ पर जुड़ते हैं, तो साधु सीताराम दास के कहने पर बिजोलिया से कौन जुड़ते हैं, विजय सिंह पथिक जुड़ते हैं, जिनका जन्म 1882 में होता है। और इनका जन्म 1882 में कौन से गांव में हुआ था, गुठावला गांव में हुआ था। और विजय सिंह के बचपन का नाम था भूप सिंह, और इनका नाम भूप सिंह से बदलकर विजय सिंह किसने किया था, तो इनका नाम विजय सिंह जो है ये गोपाल सिंह खरवा ने किया था। इनका नाम जो है वो विजय सिंह किसने किया था, तो गोपाल सिंह खरवा जो थे, इन्होंने इनका नाम चेंज करके इनको शरण, पहले शरण कहाँ पर दी थी, टोडगढ़ दुर्ग में। और टोडगढ़ दुर्ग में दाढ़ी बढ़ाकर इनका नाम जो था वो क्या कर दिया था, भूप सिंह से विजय सिंह कर दिया था। इस विजय सिंह ने एक तो अपने 1917 में हरियाली अमावस्या के दिन, हरियाली अमावस्या के दिन किसान उपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की थी। किसान उपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की थी। किसान उपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की थी, पंच बोर्ड की स्थापना की थी। इन्होंने किसान उपरमाल पंच बोर्ड की स्थापना की, जिसका सरपंच किसको बनाया था, सरपंच बनाया था मन्ना पटेल को। मन्ना पटेल को इसका सरपंच बनाया था। और साथ में विजय सिंह ने 1919 में एक जगह जिसका नाम है वर्धा, और वर्धा पड़ता है आपका महाराष्ट्र में, और वर्धा महाराष्ट्र में rajasthan सेवा संघ का गठन किया था। ये आरएसएस नहीं है, rajasthan सेवा संघ का गठन किया था। और 1920 में rajasthan सेवा संघ का मुख्यालय जो बदल के कहाँ कर दिया था, अजमेर कर दिया था, अजमेर कर दिया था। विजय सिंह जो थे इनके द्वारा एक तो अपना rajasthan केसरी पत्र था, इनका एक पत्र है जिसका नाम है rajasthan केसरी, rajasthan केसरी इनका पत्र है। एक इनका पत्र है जिसका नाम हो जाएगा rajasthan केसरी, एक इनका पत्र है तरुण या नवीन rajasthan, तरुण या नवीन rajasthan के नाम से पत्र जो है वो किसका हो जाएगा, तो ये पत्र जो है वो अपने विजय सिंह पथिक का हो जाएगा। और इसके अलावा बिजोलिया में आपको और क्या ध्यान रखना है, तो बिजोलिया में आप ध्यान रखना कि <clears throat> 1922 में एजीजी हॉलैंड जो थे, इस हॉलैंड ने आकर बिजोलिया में कितने करों को समाप्त किया था? तो हॉलैंड ने 35 करों को समाप्त कर दिया था। 35 करों को समाप्त किया था। किसने समाप्त किया था 35 करों को? तो 35 करों को एजीजी हॉलैंड ने समाप्त कर दिया, लेकिन सरकार ने इन करों को समाप्त नहीं किया था। जब सरकार ने समाप्त नहीं किया, उसके बाद में अपने बिजोलिया से जो विजय सिंह पथिक थे, इनको ये बेंगू किसान आंदोलन से जुड़ जाते, जिनके कारण 10 सितंबर 1923 को इनको जो है वो गिरफ्तार कर लिया जाता है। और जब बेंगू के अंदर इनको गिरफ्तार किया जाता है तो बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व जो है वो माणिक्यलाल वर्मा करने लगते हैं। और वर्मा जी ने उन्नीस सौ अपने कितना हो जाएगा उन्नीस सौ इकतालीस, उन्नीस सौ इकतालीस में टी राघवाचार्य, राघवाचार्य से क्या कर लिया था, समझौता, और समझौता करके आंदोलन को क्या कर दिया था, समाप्त कर दिया। तो बिजोलिया किसान आंदोलन के अंदर ले दे के आप इतनी सी बात याद रख लेना, इससे बाहर जो है वो प्रश्न नहीं बनता है। बिजोलिया से अगर प्रश्न आता है ना किसान आंदोलन से और बिजोलिया से आता है तो इतना ही पूछा जाता है, इसके अलावा नहीं पूछते हैं। एक ज्यादा से ज्यादा करो तो आप वर्मा जी का एक गीत आता है और वर्मा जी का उस गीत का नाम भी ध्यान रख लेना, पंछीड़ा। पंछीड़ा जो गीत है ये माणिक्यलाल वर्मा का है, इसका नाम भी आप ध्यान रख लेना। इसके अलावा आपका अगला जो किसान आंदोलन हो जाएगा वो हो जाएगा बेंगू किसान आंदोलन। सबसे लंबे समय तक चला था बिजोलिया, 44 साल तक चला था भाई, ये भी आप ध्यान रख लेना। बिजोलिया जो किसान आंदोलन है ये सबसे लंबे समय तक उन्नीस सौ चौवालीस तक कौन सा किस अपने 44 वर्ष तक कौन सा किसान आंदोलन चला था, तो 44 वर्ष तक चलता है बिजोलिया। बिजोलिया के बाद में आपका जो अगला किसान आंदोलन है जिसका नाम आता है बेंगू, और बेंगू वर्तमान चित्तौड़ में है। और पहले बेंगू कहां पर था, तो पहले बेंगू था भीलवाड़ा में। वर्तमान चित्तौड़ में है, पहले बेंगू कहां पर था, भीलवाड़ा में था। बेंगू जो है <clears throat> इसमें ध्यान रखना कि बेंगू के अंदर किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था, तो आप नाम बताना राम नारायण चौधरी का। बेंगू में आप नाम ध्यान रखना राम नारायण चौधरी का। बेंगू के जो ठाकुर थे जिनका नाम क्या था, अनूप सिंह। और अनूप सिंह वह किसानों में एक समझौता होता है और इस समझौते के बाद में किसानों के करों को समाप्त कर दिया था। और इसी समझौते को सरकार ने कौन सा समझौता कहा था, बोल्शेविक समझौता कहा था। सरकार ने इस समझौते को कौन सा समझौता बताया था, तो बोल्शेविक समझौता जो है वो सरकार ने इस समझौते को बताया था। इसके अलावा <clears throat> बेंगू जो है, इस बेंगू की जांच के लिए एक जांच आयोग था और उस जांच आयोग का नाम था मिस्टर ट्रेंच।
और ट्रेंच ने बेंगू पर लगे सभी कर जायज बताए थे, जिसके कारण ट्रेंच के विरोध में, ट्रेंच के विरोध में अपने बेंगू के अंदर जो है वो एक सभा का आयोजन किया जाता है। 1923 की बात थी। 1923 में बेंगू में एक गांव था जिसका नाम था गिरधर गोविंदपुर, एक गांव जिसका नाम था गोविंदपुर। और गोविंदपुर गांव में एक क्या बुलाई गई थी, सभा बुलाई गई थी। और इस सभा के ऊपर ट्रेंच ने क्या चला दी थी, गोलियां चला दी थी। और जब गोलियां चलाई तो यहाँ पर रूपा जी धाकड़ और कृपा जी धाकड़ मारे जाते हैं। एक तो रूपा जी धाकड़ और एक हो जाएंगे साहब अपने कृपा जी धाकड़। एक रूपा जी धाकड़ हो जाएंगे, एक कृपा जी धाकड़ हो जाएंगे, और ये दोनों ही यहाँ पे मारे जाते हैं। ये दोनों यहाँ पर मारे जाते हैं, रूपा जी धाकड़ और कृपा जी धाकड़ यहाँ पर मारे जाते हैं। इन दोनों का संबंध किससे है, तो इन दोनों का संबंध जो है वो हो जाएगा आपके बेंगू से। और फिर रामनारायण को गिरफ्तार किया और रामनारायण के स्थान पर नेतृत्व माणिक्यलाल वर्मा करते हैं, माणिक्यलाल वर्मा करते हैं। और माणिक्यलाल वर्मा जी ने आंदोलन जो है वो 1925 में क्या कर दिया था, समाप्त कर दिया था। बेंगू के बाद में आपके एक किसान आंदोलन आता है नीमूचना। और नीमूचना वैसे कहाँ पे पड़ता है आपका, अलवर में पड़ता है। और नीमूचना में जंगली सूअरों से निवारण के लिए आंदोलन 1921 में शुरू हुआ था। जंगली सूअरों के निवारण के लिए, जंगली सूअरों से निवारण के लिए आंदोलन 1921 में शुरू हुआ था। फिर बाद में एक समय के लिए जो है वो समझौता करके आंदोलन को समाप्त कर दिया। फिर बाद में अपने अलवर के एक राजा थे जिनका नाम था जयसिंह, और अलवर के राजा जयसिंह ने किसानों पर एक कर लगाया था जिसका नाम था लाग कर। और इसके लाग कर का जो विरोध था ये साहब किसके द्वारा किया गया था, तो एक किसान जिसका नाम था रघुनाथ सिंह, उसकी पुत्री जिसका नाम था सीता देवी, सीता देवी के द्वारा इसका विरोध किया गया था। और सीता देवी के नेतृत्व में 14 मई 1925 को नीमूचना के अंदर एक सभा का आयोजन होता है। और इस सभा <clears throat> के ऊपर जो है, इस सभा के अंदर लगभग जो है वो 600 से 800 किसान थे। 600 से 800 किसानों ने यहाँ पर भाग लिया था। और इस सभा के ऊपर जो है वो किसने गोलियां चलाई थी, छज्जू सिंह ने। छज्जू सिंह जो थे, इस छज्जू सिंह ने यहाँ पर क्या चला दी थी, गोलियां। और जब छज्जू सिंह ने यहाँ पर गोलियां चलाई तो इन 800 किसानों में से 100 लोग जो है वो मारे जाते हैं। और छज्जू सिंह को अपने rajasthan का जनरल डायर कहा जाता है। छज्जू सिंह को rajasthan का क्या कहते हैं, तो rajasthan का जनरल डायर कहा जाता है, rajasthan का जनरल डायर कहा जाता है। साथ में इस नीमूचना की घटना को अपने <clears throat> जो नीमूचना की घटना है इसको गांधी जी ने यंग इंडियन के अंदर जो है वो rajasthan का जलियांवाला बाग कहा है।
rajasthan का जलियांवाला बाग किसने कहा है? तो rajasthan का जलियांवाला बाग जो है वो महात्मा गांधी ने कहा है यंग इंडियन के अंदर। आ, किस घटना को कहा है? तो नीमूचाणा की घटना को कहा है। एक आप थोड़ा सा ध्यान रखना बूंदी के बारे में, ज्यादा कोई लंबी चौड़ी बात आपको बूंदी में नहीं ध्यान रखनी है। बूंदी किसान आंदोलन का नेतृत्व जो है, नेतृत्व जो है वो पंडित नैनूराम ने किया था और स्थानीय आंदोलन का नेतृत्व नित्यानंद के द्वारा स्थानीय आंदोलन का नेतृत्व किया जाता है। और बूंदी के एक स्थान था जिसका नाम था डाबी। डाबी की एक घटना हुई थी और ये आपकी 2 अप्रैल की है 1923। और 2 अप्रैल 1923 को बूंदी की डाबी की जो घटना थी, यहां पर जो गोलियां वो किसने चलाई थी? इकराम हुसैन ने। यहां पर गोलियां चलाई थी इकराम हुसैन ने। इकराम हुसैन जो थे ये यहां पर गोलियां चलाते हैं। और इस घटना के दौरान देवीलाल गुर्जर और एक नानक जी भील, नानक जी भील, ये दोनों यहां पर मारे जाते हैं। देवीलाल गुर्जर और नानक जी भील जो है ये दोनों यहां पर मारे जाते हैं। देवीलाल गुर्जर मारे जाते हैं, नानक जी भील यहां पर मारे जाते हैं। और बूंदी से महिलाओं में आप एक नाम ध्यान रखना और महिलाओं में आप उस नाम को ध्यान रखना जिसका नाम है अंजना चौधरी। बूंदी से महिलाओं का जो है वो नेतृत्व करने वाली महिला कौन सी हो जाएगी? अंजना चौधरी। जल्दी से आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद में अपने आगे बढ़ते हैं। बूंदी के बाद आप <clears throat> ध्यान रखना एक मेव किसान आंदोलन है उसके बारे में एक लाइन आप सीधा सा ये भी ध्यान रखना लेना कि rajasthan का सबसे प्राचीन जो किसान आंदोलन है वो कौन सा है? तो rajasthan का सबसे प्राचीन किसान आंदोलन मेवाड़ है। rajasthan का सबसे प्राचीन किसान आंदोलन, rajasthan का सबसे प्राचीन किसान आंदोलन कौन सा है? तो rajasthan का सबसे प्राचीन किसान आंदोलन जो है ये आपका हो जाएगा मेवाड़। और मेवाड़ 22 जून 1880 के बात है, 1880। और ये मातृकुंडिया रासमी चित्तौड़ से शुरू हुआ था। मातृकुंडिया, मातृकुंडिया रासमी चित्तौड़ से शुरू होता है। मेवाड़ के बाद में आप एक नाम और ध्यान रखना, मेव अलवर और भरतपुर क्षेत्र में हुआ था। मेव जो है ये अलवर और भरतपुर के अंदर हुआ था। और अलवर और भरतपुर में पर्टिकुलर भरतपुर से संबंध किसका है? भोजी लंबरदार का संबंध कौन से किसान आंदोलन से है? तो भोजी लंबरदार का संबंध आप बताना कि मेव किसान भरतपुर किसान आंदोलन से है। मेव किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो नेतृत्व मेव किसान आंदोलन का जो है वो चौधरी यासीन खां करते हैं।
और एक आप इसमें ध्यान रखना कि भाई <clears throat> एक संस्था थी 1932 के अंदर, उस संस्था का गठन हुआ था, अंजुमन खादिम उल इस्लाम, खादिम उल इस्लाम, अंजुमन खादिम उल इस्लाम जो गठन, अ, संस्था है, मुसलमानों की सांप्रदायिक एवं हितार्थ संस्था, मुसलमानों की सांप्रदायिक एवं हितार्थ संस्था कौन सी है? अंजुमन खादिम उल इस्लाम है। <clears throat> इसके अलावा आप ध्यान रखना शेखावाटी में क्या-क्या ध्यान रखोगे, तो शेखावाटी किसान आंदोलन का श्री गणेश तो कहाँ से होता है? श्री गणेश तो शेखावाटी का होता है साहब, अ, आपका सीकर ठिकाने से, सीकर ठिकाने से। इसमें आप एक तो नाम ध्यान रखना, किशोरी देवी का संबंध कौन से किसान आंदोलन से है? किशोरी देवी, उत्तमा देवी, उत्तमा देवी, नारायणी देवी भी है। इनका संबंध शेखावाटी किसान आंदोलन से है। शेखावाटी के पंचपातों के नाम ध्यान रखना। पंचपात में एक तो मंडावा, माल्यासर, डुंडलोत और <clears throat> और ये किशोरी देवी वाला 1934 है भाई, ध्यान रख लेना सन का भी। माल्यासर, मंडावा, डुंडलोत, बिसाऊ, नवलगढ़, बिसाऊ और एक हो जाएगा नवलगढ़। एक आप ध्यान रखना <clears throat> शेखावाटी में जयसिंहपुरा हत्याकांड, जयसिंहपुरा हत्याकांड, और जयसिंहपुरा हत्याकांड जो है ये आपका हो जाएगा 1934 का ही है। और ठाकुर कौन थे इस समय? ठाकुर जिनका नाम था ईश्वरी सिंह, इस समय ठाकुर का नाम था ईश्वरी सिंह। एक आप शेखावाटी में ध्यान रखना कि <clears throat> कैप्टन वेब ने लाठीचार्ज किया था, तो एक तो खुंडी गांव, एक तो आप ध्यान रखना खुंडी गांव 1935, खुंडी गांव के अलावा कुंदन, गोठड़ा और बुकराना, इन सभी का संबंध कौन से किसान आंदोलन से है? तो शेखावाटी से है। मारवाड़ में आप एक बात ध्यान रखना <clears throat> मुख्य रूप से, और एक हत्याकांड मारवाड़ जो है, इस मारवाड़ किसान आंदोलन में वैसे तो, अ, जो है वो मारवाड़ अपना प्रजामंडल है ना, उनका ही योगदान माना जाता है, उनकी वजह से ही मारवाड़ के अंदर जो है वो किसान आंदोलन हुआ था। एक हत्याकांड है डाबला, डाबला हत्याकांड।
डाबला हत्याकांड ये 13 मार्च 1947 का है। 13 मार्च 1947 वाले इस घटना का ध्यान रखना। बीकानेर में आप ध्यान रखना 30 जून 1946 को एक व्यक्ति जिनका नाम था खूबराम सराफ, इस खूबराम सराफ के नेतृत्व में बीकानेर प्रजा परिषद का अधिवेशन होता है। बीकानेर प्रजा परिषद का अधिवेशन होता है। बीकानेर प्रजा परिषद का अधिवेशन हुआ था। यहाँ पर जुलूस निकालने की बात की थी और यहाँ पर झंडे का नेतृत्व जो है वो किसने किया था? बीरबल सिंह ने। और बीरबल सिंह जी झंडा लेकर जुलूस निकालते हैं और बीरबल सिंह 30 जून को बीरबल सिंह की गोली लगने से मृत्यु हो जाती है। और 30 जून 1 जुलाई कौन सा दिवस है? तो बीरबल दिवस है, बीरबल दिवस। 17 जुलाई को, अ, ये शहीद दिवस है, शहीद दिवस मनाते हैं, शहीद दिवस। और बीरबल दिवस मनाते हैं 17 जुलाई को। 17 जुलाई को बीरबल दिवस मनाते हैं। तो लगभग आपका जो प्रश्न पूछा जाएगा ना किसान आंदोलन से, ये आपका हो जाएगा। इतने किसान आंदोलन से बार प्रश्न नहीं पूछेंगे, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ठीक है साहब, आगे देखो। अब उसके बाद में एक आपका टॉपिक आता है जिसका नाम आता है जनजाति आंदोलन। एक आपका नाम आता है जनजाति आंदोलन। और जनजाति आंदोलन में आपको दो आंदोलन ध्यान रखने होते हैं। एक तो आपको ध्यान रखना होता है भगत आंदोलन, भगत आंदोलन। और भगत आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया है? तो गोविंद गिरी के द्वारा। इनका नाम आप ध्यान रखना, गोविंद गिरी। और इनका जन्म हुआ था 1858 को बांसिया गांव डूंगरपुर के अंदर बंजारा परिवार में होता है। बांसिया गांव था और कहाँ पड़ता है? डूंगरपुर में पड़ता है। कौन से परिवार में होता है? तो बंजारा परिवार में होता है। बांसिया गांव डूंगरपुर के बंजारा परिवार के अंदर किसका जन्म हुआ था? तो बांसिया गांव डूंगरपुर के बंजारा परिवार के अंदर, अ, गोविंद गिरी का जन्म होता है। बांसिया गांव डूंगरपुर के बंजारा परिवार में गोविंद गिरी का हाँ, जन्म हुआ था। आगे देखो, गोविंद गिरी जो थे इन्होंने अठारह सौ एक तो अपने अठारह सौ तिरासी में इन्होंने संप सभा का गठन किया था। कौन सी सभा का गठन किया था? तो साहब संप सभा का गठन किया था। संप सभा के दस नियम थे जिसके कारण इनको दशनामी संप्रदाय कहा जाता है। इन्होंने बेड़सा के अंदर अपनी धुनी स्थापित की थी। उन्नीस सौ आठ में बेड़सा से इडर जाते हैं। उन्नीस सौ आठ में यहां से कहाँ जाते हैं? इडर जाते हैं। और इडर से उन्नीस सौ ग्यारह में वापस कहाँ पर आ जाते हैं? बेड़सा आ जाते हैं। तो इस बीच में आपसे एक प्रश्न पूछा भी गया उन्नीस सौ ग्यारह बारह में कहाँ पर थे, तो वापस बेड़सा आ गए थे। एक अपने इसके अंदर जो है वो मुख्य रूप से आपको एक घटना जो है वो ध्यान रखनी होती है, और वो घटना है आपकी सत्रह नवंबर उन्नीस सौ सत्रह नवंबर की घटना है उन्नीस सौ तेरह की। सत्रह नवंबर उन्नीस सौ तेरह को एक स्थान था जिसका नाम था मानगढ़, और मानगढ़ के अंदर जो है वो आ, मतलब मेवाड़ सरकार ने गोलियां चला दी थी और यहाँ पर पंद्रह सौ भील मारे गए थे। पंद्रह सौ भील यहाँ पे मारे गए थे और इस हत्याकांड को मानगढ़ हत्याकांड कहा जाता है और इसको rajasthan का जलियांवाला बाग कहते हैं। rajasthan का जलियांवाला बाग कौन सी घटना को कहा जाता है? तो मानगढ़ हत्याकांड को rajasthan का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है। और <clears throat> इन्होंने भीलों की सेवा की थी जिसके कारण इसको भीलों का मसीहा कहते हैं। भीलों का मसीहा किसको कहा जाता है? तो भीलों का मसीहा कहते हैं गोविंद गिरी को। एक आपका जो गोविंद गिरी जो थे इन्होंने एक पंथ चलाया था जिसका नाम था भगत पंथ। ये भी किसके द्वारा चलाया गया? तो गोविंद गिरी के द्वारा। एक आपका आंदोलन और आता है जिसका नाम आता है एकी आंदोलन, और ये आंदोलन चलाया था मोतीलाल ने, मोतीलाल जी तेजावत। इनका जन्म हुआ था अठारह सौ छियासी में कोलियारी के अंदर होता है, ओसवाल जैन परिवार में। इनको आदिवासियों का मसीहा कहा जाता है। इनको कहा जाता है आदिवासियों का मसीहा। इनको कहते हैं भीलों का बावजी, भीलों का बावजी कहते हैं इनको। इन्होंने उन्नीस सौ इक्कीस में फतेह सिंह के सामने एक मांग पत्र जारी किया था जिसको कहा जाता है इक्कीस सूत्री मांग पत्र।
21 सूत्री मांग पत्र, और इसी को मेवाड़ पुकार के नाम से भी जानते हैं। 21 सूत्री मांग पत्र या मेवाड़ पुकार कहते हैं। और 21 में से 18 मांगे स्वीकार की गई थी और 3 मांगों के लिए नारा दिया था, हुकुम और हकीम नहीं, हुकुम और हकीम नहीं या हकीम और हुकुम नहीं का नारा जो है वो दिया गया था। और यहाँ पर एक घटना हुई थी 7 मार्च 1922 और एक जगह जिसका नाम था नीमड़ा, और इस बार यहाँ पर कितने लोग मारे गए थे तो 1200 भील यहाँ पर मारे जाते हैं। ये दो तीन एक बातें आप जनजाति आंदोलन की भी ध्यान रख लेना, इतना सा ही प्रश्न पूछा गया, इससे अलावा जनजाति आंदोलनों में प्रश्न नहीं पूछा गया है। अब आपकी एकीकरण पर बात करते हैं, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। हाँ जी, आगे देखिएगा, आगे अपने बात करते हैं <clears throat> rajasthan में जो एकीकरण हुआ था उससे संबंधित भी, अ, प्रश्न जो है वो आपसे पूछे जा सकते हैं, तो आप उसका भी थोड़ा सा ध्यान रख लेना। देखो rajasthan का एकीकरण, rajasthan का एकीकरण जो था ये 7 चरणों के अंदर होता है। आपको मुख्य मुख्य चरण जो है उन चरणों में जो महत्वपूर्ण बातें उनको ही ध्यान रखना है। जैसे सबसे पहले तो आप ये ध्यान रखो कि चरण थे कौन-कौन से, तो 7 चरण थे। 1 नंबर हो गया, 2 नंबर हो गया, 3 नंबर, 4 नंबर, 5 नंबर, 6 नंबर और 7 नंबर। एकीकरण में 7 चरण थे। एकीकरण के समय अपने रियासत कितनी है, तो साथियों रियासत अपनी हो जाएगी 19। और ठिकाने कितने हैं, ठिकाने हो जाएंगे 3। 3 इसके अंदर क्या हो जाएंगे, ठिकाने हो जाएंगे। और रियासत कितनी हो जाएगी, 19 आपकी रियासत हो जाएगी। एकीकरण के चरणों के नाम कैसे याद रखोगे, तो नाम याद रखना एमपी से, एमपी पी से हो जाएगा पूर्व rajasthan, एमपी से संयुक्त rajasthan, एमपी से बृहत rajasthan, एमपी से बस और स से हो जाएगा संयुक्त बृहत संयुक्त बृहत एमपी से बस निकलकर rajasthan आई, rajasthan आई, एमपी से बस निकलकर कहां पर आई? rajasthan आई, तो हो जाएगा rajasthan संघ और rajasthan संघ। एक तो ज्यादातर पूछा जाता है कि मत्स्य संघ नाम जो वो किसकी सिफारिश पर दिया गया था, तो के एम मुंशी का नाम बता देना आप कि के एम मुंशी की सिफारिश पर नाम जो है वो मत्स्य संघ दिया गया था। एक आपको पूछा जाता है कि पहले चरण का विलय कौन से चरण में हुआ था? चौथे चरण में हुआ था, तो ये भी आप ध्यान रखना। देखो तारीखें कैसे याद रखते हैं, 18 25, 18 30, 15 26 1। महीने कैसे याद रखते हैं? मार्च, मम्मा अम्मा, मम्मा अम्मा, मंजन मंजन करो, मम्मा अम्मा मंजन करो। ये सातवां भी आपका rajasthan संघ है, rajasthan संघ है। मम्मा अम्मा मंजन करो, मंजन करो। 1 नवंबर, नवंबर, 1 नवंबर। मैं अपने वर्ष कैसे याद रखेंगे? तीन अड़तालीस, तीन अड़तालीस, दो उनचास, तीन अड़तालीस हो जाएंगे, दो आपके हो जाएंगे उनचास, एक हो जाएगा पचास और एक हो जाएगा साहब छप्पन। तीन अड़तालीस, दो उनचास, एक पचास, एक छप्पन। उसके बाद में आपसे पूछा जाता है उद्घाटनकर्ता, और उद्घाटनकर्ता हो जाएंगे एन वी गाडगिल, नरहरि विष्णु गाडगिल, गाडगिल, गाडगिल चाचा नेहरू जी, पटेल, सरदार पटेल, गाडगिल, गाडगिल चाचा पटेल। लास्ट तक बस इतना याद रख लेना, कोई ज्यादा लंबी चौड़ी बात याद रखने की आवश्यकता नहीं है। प्रधानमंत्री, तो पीएम में आप ध्यान रखना शोभा गोकुल की मणि, शोभा राम, शोभा गोकुल लाल असावा की मणि, माणिक्यलाल हीरे जैसी, हीरालाल शास्त्री। और बाद में ये जो आपका प्रधानमंत्री का पद जो था, इस प्रधानमंत्री के पद को क्या कर दिया था? मुख्यमंत्री कर दिया था। मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री के पद को क्या कर दिया था? मुख्यमंत्री कर दिया था। एक आते हैं आपके राज प्रमुख, और राज प्रमुख में आप ध्यान रखना उदय भीम भोपाल मानसिंह, उदय भीम भूपाल मानसिंह। और बाद में <coughs> ये आपके क्या बन जाते हैं, राज प्रमुख से बाद में पद चेंज करके राज्यपाल कर दिया था। पहले चरण में रियासतों का विलय कौन कौन सा होता है? तो अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर। अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर राज्यों का क्या होता है, अपने रियासतों का विलय होता है। दूसरे चरण में बांसवाड़ा, बूंदी, झालावाड़, डूंगरपुर, किशनगढ़, कोटा, प्रतापगढ़, शाहपुरा और टोंक। तीसरे चरण में सिर्फ और सिर्फ उदयपुर रियासत है। तीसरे चरण में उदयपुर रियासत है। चौथे चरण में हो जाएगा जे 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 बी यानी कि जैसलमेर, जोधपुर, जयपुर और बीकानेर, जे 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 बी। पांचवा चरण बिल्कुल खाली है। छठे चरण के अंदर जो है ये आपका हो जाएगा सिरोही, किसको छोड़कर? आबू देलवाड़ा को छोड़कर। आबू देलवाड़ा को छोड़कर जो है वो सिरोही हो जाएगा। और सातवें चरण में पूरी सिरोही हो जाएगी। और साथ में एक आपका केंद्र शासित प्रदेश भी था अजमेर मेरवाड़ा, अजमेर मेरवाड़ा ये हो जाएगा। इधर जो अपना तीन ठिकाने थे, एक था नीमराना, नीमराना अलवर के अंदर है तो अठे हो जी आपनो नीमराना। कुशलगढ़ बांसवाड़ा के अंदर है, लावा वर्तमान जयपुर में है, या ऐड हो जाएगा लावा। बस ये इतनी सी बात आप एकीकरण की भी ध्यान रख लेना। अब अपने बात करते हैं 1800 अपने जो rajasthan की सभ्यताएं हैं उनके ऊपर थोड़ी सी चर्चाएं कर लेते हैं कि सभ्यताओं से किस प्रकार के जो प्रश्न हैं वो आपके एग्जाम के अंदर पूछे जा सकते हैं, उन पर थोड़ी सी चर्चा और कर लेते हैं।
देखो सभ्यताओं में मैं मेन मेन फैक्ट ही बताऊंगा, जैसे प्रश्न पूछे जाते हैं उन्हीं की बात करेंगे। सभ्यताओं में एक सभ्यता है जिसका नाम आता है कालीबंगा। एक सभ्यता है जिसका नाम है कालीबंगा और जिला कौन सा है? हनुमानगढ़। और नदी कौन सी है? तो घग्गर नदी हो जाएगी, घग्गर, घग्गर नदी हो जाएगी। सरस्वती, द्वेषवती, मृत नदी, शोतर नाली, नट के नाम से जानते हैं। कालीबंगा की अगर आपसे पूछेंगे तो खोज आप बता देना उन्नीस सौ इक्यावन बावन और नाम भी बता देना अमलानंद घोष, अमलानंद घोष, उन्नीस सौ इक्यावन बावन अमलानंद घोष। और इसका जो उत्खनन है ये भी आप बता देना कि इसका उत्खनन जो है ये आपका उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ उनहत्तर के मध्य एक तो बीवी लाल थे और एक बी के थापर थे। बीवी लाल और बी के थापर के द्वारा कालीबंगा सभ्यता का उत्खनन किया गया है। कालीबंगा जो सभ्यता है इसकी लिपि अगर आपसे पूछ ले तो आप बता देना किलाक्षर लिपि है। किलाक्षर लिपि या इसको भाव चित्रात्मक के नाम से भी जाना जाता है। भाव चित्रात्मक, किलाक्षर या भाव चित्रात्मक लिपि का प्रयोग कौन सी सभ्यता में किया है? कालीबंगा सभ्यता में। नालियां, और नालियां किसकी है? लकड़ी की। नालियां किसकी है? लकड़ी की है। सड़कें कैसी है? समकोण पर काटती है। समकोण पर काटती है कौन? सड़कें। साथ में यहां से हमें मेसोपोटामिया के साथ में, मेसोपोटामिया के साथ, मेसोपोटामिया के साथ व्यापार के संबंध जो है वो भी हमें देखने को मिले हैं। साथ में हमें दोहरे जूते हुए खेत मिले हैं। दोहरे जूते हुए खेत कहाँ से मिले हैं? दोहरे जूते हुए खेत मिले हैं। गेहूं और जौ की मिश्रित कृषि की जाती थी। कपास के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो कालीबंगा से। ऊंट के साक्ष्य भी कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा से। और कालीबंगा से आपसे किस प्रकार का प्रश्न पूछा जा सकता है? तो दशरथ शर्मा ने हड़प्पा की तीसरी राजधानी कहा है। हड़प्पा की कौन सी राजधानी कहा है? तो हड़प्पा की तीसरी राजधानी किसने कहा है? हड़प्पा की तीसरी राजधानी जो है वो डॉक्टर दशरथ शर्मा ने कालीबंगा को हड़प्पा की तीसरी राजधानी कहा है। इसके अलावा लगभग जो है वो प्रश्न आता है आपके खोज उत्खनन से, नदी से पूछते हैं। ऐसी आपकी एक सभ्यता आती है जिसका नाम आता है आहड़। पहले तो आप ये बताना कि आहड़ है उदयपुर में, फिर आप बताना कि नदी कौन सी है, आयड़।
और फिर आप बताना कि आहड़ को महासतिया कहते हैं, महासतिया कहते हैं। और महासतिया मेवाड़ का शाही शमशान है, मेवाड़ के राजाओं का शाही शमशान है। मेवाड़ के राजाओं का शाही शमशान कौन सा है? तो मेवाड़ के राजाओं का शाही शमशान जो है ये हो जाएगा साथियों आपका महासतिया। आहड़ सभ्यता में आपसे खोज पूछेंगे तो आप बता देना कि खोज 1953 में अक्षय कीर्ति व्यास ने की थी। अक्षय कीर्ति व्यास के द्वारा इसकी खोज की जाती है 1953 के अंदर। अक्षय कीर्ति व्यास इसकी खोज 1953 में करते हैं और फिर इसका उत्खनन जो है ये 1956 में होता है। और किसके द्वारा? तो आर सी अग्रवाल के द्वारा, अग्रवाल के द्वारा उत्खनन किया जाता है। आहड़ सभ्यता से आपके प्रश्न जो है वो कौन से बनते हैं? तो आहड़ सभ्यता एक सबसे पहले, सबसे पहले खोज, सबसे पहले खोज जो है आहड़ की, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो आप बता देना एच डी संकलिया या बृहत स्तर पर खोज, बृहत स्तर पर 1961 में बृहत स्तर पर खोज ये होती है 1961 के अंदर किसके द्वारा की जाती है? एच डी संकलिया के द्वारा। एच डी संकलिया के द्वारा बृहत स्तर पर उत्खनन किया जाता है। मर्दबांड की सभ्यता आहड़ ही है। आहड़ से आपके प्रश्न जो है वो कुछ इस प्रकार के बनेंगे कि आहड़ से हमें चांदी के, अपने तांबे के सिक्के मिले हैं और तांबे के सिक्के मिले हैं तो आहड़ को ताम्रवती नगरी कहते हैं। ताम्रवती नगरी कौन सी है? आहड़ है। ये दोनों खास तौर से याद रखना। ताम्रवती सभ्यता की जननी कौन सी है? जननी साहब गणेश्वर है। आहड़ का उत्खनन कितने स्तर में हुआ था? 3 स्तर में। कालीबंगा का उत्खनन कितने स्तर में होता है? तो 5 स्तर में उत्खनन होता है। 5 स्तर में कालीबंगा का उत्खनन हुआ था। आहड़ का 3 स्तर में उत्खनन होता है। कौन सी सभ्यता का? आहड़ का। 8 बार बसने, 8 बार उजड़ने के साक्ष्य हैं। 8 बार बसने और 8 बार उजड़ने के साक्ष्य हैं। चावल के साक्ष्य मिले थे, चावल वाले तो मिले हैं और चांदी के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते थे, चांदी से बिल्कुल भी क्या है, अपरिचित है। ये इतनी बातें आप आहड़ में ध्यान रखना। कालीबंगा आहड़ गणेश्वर के अंदर ज्यादा से ज्यादा प्रश्न जो बनता है ताम्रवती जननी वाला बनता है। और गणेश्वर सभ्यता जो है ये अपने नीम का थाना, नीम का थाना सीकर में गणेश्वर टिल्ले पर है। और नदी कौन सी है? कांतली नित्यवाही जो नदी है इसके किनारे गणेश्वर सभ्यता की खोज हुई है। एक आपसे पूछा जाता है बैराठ के बारे में, थोड़ा सा अगर पूछ लिया जाए, और बैराठ के बारे में लगभग जो प्रश्न है ये पूछा जाता है कि बैराठ से पहाड़ियों का संबंध पूछा जाता है, पहाड़ियों का संबंध या जयपुर की पहाड़ियों का संबंध पूछा जाता है। तो आप बता देना भीम डूंगरी, गणेश डूंगरी, भीम डूंगरी, गणेश डूंगरी, महादेव डूंगरी, भीम डूंगरी, गणेश डूंगरी, महादेव डूंगरी और बिजक, इन सभी का संबंध किससे? बैराठ से है। मिनेंडर की मुद्रा कहां से मिली है? यह प्रश्न काफी बार पूछा जा सकता है। मिनेंडर की मुद्राएं जो है ये अपने बैराठ से मिली है। और एक आपसे पूछा जाता है बहुत बार कि सबसे प्राचीन प्राग ऐतिहासिक कालीन या सबसे प्राचीन पशुपालन के साक्ष्य कहां से मिले हैं? पशुपालन के साक्ष्य जो है ये आपके बागोर से मिले हैं। और बागोर सभ्यता भीलवाड़ा में महासतिया कहा, महासतिया का टिल्ला कहा जाता है, महासतिया का टिल्ला कहा जाता है बागोर सभ्यता भीलवाड़ा। कौन सी नदी? कोठारी नदी। इसके बाद में अपने राजवंश के छोटे-छोटे जो फैक्ट है उनके ऊपर थोड़ी बहुत चर्चा और कर लेते हैं। हाँ, स्क्रीनशॉट लेते चलो साथ-साथ, मैं मिटा देता हूं इसको। अपने राजवंश वाले पे आ जाते हैं। राजवंश में वैसे तो देखो कोई पूरा डिसाइड तो नहीं होता है, लगभग मॉडर्न वाले में सभ्यता वालों में डिसाइड हो जाता है कि प्रश्न कुल मिला के यहीं से ही पूछा जाता है। राजवंश के अंदर डिसाइड नहीं कर पाते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं। जैसे एक आपके रियासत है जिसका नाम है मेवाड़। सबसे पहले आप मेवाड़ के राजाओं के नाम जो है ना उनको एक बार देख लेना, कर, क्रम जो है वो कई बार पूछ लिया जाता है। मैं नाम लिखता हूं जैसे गुहिल, गुहिल के बाद में बप्पा रावल, गुहिल बप्पा रावल। फिर आप देखना अलट, रणसिंह, और रणसिंह के जो दो पुत्र थे, एक का नाम क्षेम सिंह था और एक का नाम था राहब। क्षेम सिंह के दो पुत्र थे, इसने वो गांव बसाया था, इतनी बात है इसमें, सिसोदा गांव बसाया था, सिसोदा गांव, बस ज्यादा इसमें कोई माथापच्ची नहीं करनी है। क्षेम सिंह के अंदर आप बता देना कि दो पुत्र थे, एक का नाम तो सामंत सिंह था, एक का नाम था साहब कुमार सिंह। कुमार के बाद में आप बता देना जैत्र सिंह के बारे में, जैत्र सिंह के बाद में तेज सिंह, चलो अपने पहले इनके बारे में थोड़ी थोड़ी बातें करते हैं। गुहिल जो था इसने पांच सौ पैंसठ छियासठ में गुहिल वंश की नींव रखी थी। गुहिल ने पांच सौ पैंसठ छियासठ में गुहिल वंश की नींव रखी थी। पांच सौ पैंसठ छियासठ में गुहिल वंश की नींव किसके द्वारा रखी गई है? गुहिल के द्वारा। तो गुहिल, गुहिल वंश के क्या हो जाएंगे? संस्थापक। संस्थापक को ही अपने क्या बोलते हैं? आदि पुरुष बोलते हैं। मूल पुरुष भी इसी को कहा जाता है। बप्पा रावल में आप ध्यान रखना, इनका मूल नाम था कालभोज। इनको कहते हैं हिंदू सूर्य, राजगुरु भी इनको कहा जाता है, चकवे भी इनको कहा जाता है। और सात सौ चौंतीस में हरित ऋषि के आशीर्वाद से, हरित ऋषि के आशीर्वाद से चित्रांगद, अम, अपने जो मौर्य थे उनको हराकर, अ, जो मा-, मान मौर्य थे, इन मान मौर्य को हराकर, मान मौर्य को हराकर चित्तौड़ पर अधिकार किया था, चित्तौड़ पर अधिकार कर लिया था। मान मौर्य को परास्त करके चित्तौड़ पर अधिकार कर लिया था। चित्तौड़ का दुर्ग सातवीं शताब्दी में बना था और चित्रांगद मौर्य ने बना। बप्पा रावल में और ध्यान रखना, सोने के सिक्के चलाए थे, ये बात ठीक है, सोने के सिक्के प्रश्न बनने वाली सी बात है, सोने के सिक्के। साथ में नागदा को राजधानी, नागदा को अपनी राजधानी किसने बनाया था? बप्पा रावल ने। नागदा में सास बहू का मंदिर, सास बहू मंदिर, और कैलाशपुरी में एकलिंगनाथ, कैलाशपुरी में इन्होंने कौन सा मंदिर बनवाया था? एकलिंगनाथ चक्का। इसके अलावा अलट के अंदर आप ध्यान रखना, आलू रावल कहते हैं इनको। मेवाड़ में नौकरशाही चलाई थी इन्होंने। आहड़ को राजधानी बनाया था, आहड़ को इन्होंने अपनी क्या बना लिया था? राजधानी बना लिया था। आहड़ में जगत अंबिका माता, जगत अंबिका माता और वराह मंदिर बनवाया था। इतनी सी बातें आप अलट की ध्यान रख लेना। जेतर सिंह में आप ध्यान रखना कि इन्होंने बारह सौ सत्ताईस में बुताला का युद्ध किया था। बुताला का युद्ध बारह सौ सत्ताईस में हुआ था इनके समय में, और इस बुताला के युद्ध में इल्तुतमिश थे इनके विरुद्ध, इल्तुतमिश को परास्त किया था इन्होंने। और बुताला के युद्ध की जानकारी कहां से मिलती है? हमीर मदमर्दन से। हमीर मदमर्दन, और किसने लिखा था? जयसिंह सूरी ने। जयसिंह सूरी ने कौन सा ग्रंथ लिखा था? हमीर मद मर्दन लिखा था। जैत्र सिंह के अलावा तेज सिंह में आप बता देना कि तेज सिंह के अंदर 1260 में श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी ग्रंथ लिखा गया था। सूत्र चूर्णी ग्रंथ लिखा गया था। और ये किसके द्वारा लिखा गया? कमल चंद्र के द्वारा। श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी ग्रंथ लिखा गया, किसने लिखा था? कमल चंद्र ने लिखा था। साथ में तेज सिंह के समय में बलवन ने असफल आक्रमण किया था। बलवन ने असफल आक्रमण किया था। और बलवन ने असफल आक्रमण किसके समय में किया था? तेज सिंह के समय में। और नासिरुद्दीन ने आक्रमण कब किया था? तो नासिरुद्दीन जो है इन्होंने असफल आक्रमण अपने जैत्र सिंह के समय में किया था। समर सिंह में कोई ज्यादा बात है नहीं, तो अगला आप ध्यान रखना, ये आपके गुहिल, बप्पा रावल, अलट, रण सिंह, क्षेम सिंह, सावन सिंह, कुमार सिंह, जेतर सिंह, तेज सिंह। उसके बाद में जो राजा आते हैं, मैं राजाओं के साथ साथ में आपके नाम जो है वो क्रम लिख रहा हूं, तो आप क्रम को थोड़ा सा ध्यान रख ही लीजिएगा। जिन राजाओं से जिस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं मैं उसी के ऊपर ज्यादा डिस्कस करूंगा, ठीक है। समर सिंह, समर सिंह में किसी भी प्रकार का कोई प्रश्न बनने वाली बात है नहीं। रावल रतन सिंह, रावल रतन सिंह है, और रतन सिंह के समय में अलाउद्दीन का आक्रमण हुआ था। अलाउद्दीन का आक्रमण होता है 28 जनवरी 1303 और 26 अगस्त 1303 को यहां पर क्या हुआ था? साका हुआ था। और ये अपने चित्तौड़ का प्रथम शाका था, चित्तौड़ का प्रथम शाका। रतन सिंह के सेनापति थे गोरा और बादल। सेनापति गोरा और बादल थे, और गोरा बादल जो थे ये दोनों अलाउद्दीन खिलजी के साथ में लड़ते हुए मारे जाते हैं। इनकी पत्नी का नाम था पद्मिनी, और पद्मिनी के ऊपर एक ग्रंथ लिखा है जिसका नाम है पद्मावत, जो 1540 में मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखा है अवधी भाषा में। मलिक मोहम्मद जायसी, और कौन सी भाषा में लिखा है? अवधी भाषा में।
अवधी भाषा के अंदर मलिक मोहम्मद जायसी ने 1540 के अंदर लिखा था पद्मावत ग्रंथ। और रावल रतन सिंह जो थे ये अपने रावल शाखा के अंतिम राजा थे, रावल शाखा के अंतिम राजा। उसके बाद में कौन सी शाखा शुरू होती है? सिसोदिया। और सिसोदिया शाखा में हमीर, सबसे पहला नाम आता है हमीर सिसोदिया का। कुछ भी याद मत रखना, एक तो याद रख लेना विषम घाटी पंचानन, विषम घाटी पंचानन। युद्ध में सिंह के समान इनकी क्या उपाधि है? हमीर सिसोदिया की उपाधि है विषम घाटी पंचानन। एक इनसे प्रश्न बन सकता है कि इनके समय में 1336 में कौन सा युद्ध हुआ था? सिंगोली का युद्ध। और सिंगोली युद्ध में मोहम्मद बिन तुगलक को किसने हराया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक को हराया था हमीर सिसोदिया ने। आ बात भी महत्वपूर्ण फैक्ट है, इन पर भी ध्यान रखियो। हमीर के बाद में खेता में कोई प्रश्न बनने की संभावना कोनी, पर नाम थे खेता को भी लिख लियो। खेता के बाद में लाखा, लाखा से प्रश्न बन सकता है। और लाखा से प्रश्न ये है कि जावर में चांदी की खान, लाखा के समय में जावर में कौन सी खान निकली थी? चांदी की। मिट्टी का तारागढ़ या नकली तारागढ़ बनाया था इनके समय में। मिट्टी का तारागढ़ इनके समय में बनता है और इसको बचाने के लिए कुंभाहाड़ा मारे जाते हैं, कुंभाहाड़ा मारे जाते हैं। ये भी फैक्ट वाली बात है। लाखा के समय में 1387 में पिछोला झील बनी थी। पिछोला झील, पिछोला झील में आप ध्यान रखना जग मंदिर, किनारे जग मंदिर है, जग महल है, नटनी का चबूतरा है, नटनी का चबूतरा। चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये कॉन्फिडेंस के साथ बोल रहा हूं कि 90% जो है ना वो यहीं से आता है अपना मैटर। हालांकि क्या करें, ज़्यादा पढ़ाना भी पड़ता है, पढ़ना भी पड़ता है, क्योंकि रिस्क लेना नहीं चाहते हैं कोई, लेकिन 90% मैटर इसी में से आता है। और लाखा का एक पुत्र था जिसका नाम था चुंडा, और चुंडा को मेवाड़ का विषम पिता कहा जाता है। इतने का आप स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद में हम कुंभा से बात करते हैं। चलो अगला जो राजा आता है जिसका नाम आता है महाराणा कुंभा।
महाराणा कुंभा, कुंभा से काफी सारे प्रश्न बनते हैं। कुंभा से प्रश्न एक तो आपका ये बनता है कि सबसे पहले महाराणा कुंभा में आप ध्यान रखना इनकी उपाधि चार ध्यान रख लियो, बफर है अभिनव भरताचार्य, संगीत में निपुण होने के कारण, हाल गुरु, हाल गुरु गिरी दुर्गों का स्वामी, गिरी दुर्गों का स्वामी, राजगुरु राजाओं में सर्वश्रेष्ठ या राजनीति में, और एक आता है आपका हिंदू सुल्तान, हिंदुओं का सहयोगी होने के कारण। सबसे पहले इन्होंने अपने पिता से हत्या, पिता के हत्यारों से बदला लिया था और चाचा इसको मार दिया था, मेरा इसको भी मार दिया था, लेकिन एक सेनापति था जिसका नाम था महपा पंवार, ये बचा था, और एक चाचा का पुत्र बचा था जिसका नाम था एक्का। ये गए थे महमूद खिलजी प्रथम के पास में, और कुंभा के समय में चौदह सौ सैंतीस में एक युद्ध हुआ था जिसका नाम था सारंगपुर। और इसमें एक तरफ तो महाराणा कुंभा थे और एक तरफ थे आपके महमूद खिलजी प्रथम। ठीक है, चौदह सौ अड़तीस में चित्तौड़ में भारमली की सहायता से रणमल को मरवाया था। चित्तौड़ में किसकी सहायता से? भारमली की सहायता से किसको मरवाया था? रणमल को। चौदह सौ तिरपन में कुंभा के समय कौन सी संधि होती है? आवल बावल। आवल बावल संधि चौदह सौ तिरपन में होती है। किसने करवाई थी? हंसा बाई ने करवाई थी। मुख्य केंद्र कौन सा था? सोजत पाली था और सोजत की मेहंदी मसूरी है। और इसमें एक तो जोधा है और एक कौन सा है? कुंभा। और जोधा की पुत्री श्रृंगार देवी का विवाह कुंभा के पुत्र रायमल के साथ में कौन सी संधि के तहत हुआ था? अवल बावल की संधि के तहत। एक जोधा की जो पुत्री थी श्रृंगार देवी, इसने एक बावड़ी बनवाई थी जिसका नाम था गोसुंडी। और यहां पर एक शिलालेख है, उस शिलालेख का नाम है गोसुंडी शिलालेख, जिसकी भाषा कौन सी है? तो भाषा साहब हो जाएगी संस्कृत। और लिपि कौन सी हो जाएगी? तो लिपि हो जाएगी इसकी ब्राह्मी। एक कुंभा के समय में चौदह सौ छप्पन में संधि होती है जिसका नाम था चंपानेर। ये मालवा और गुजरात में हुई थी। मालवा और गुजरात में। मालवा के थे महमूद खिलजी गुजरात के थे कुतुबुद्दीन शाह, कुतुबुद्दीन शाह। कुंभा के समय में एक युद्ध हुआ था जिसका नाम था चौदह सौ सत्तावन का बदनौर का युद्ध। बदनौर जगह पड़ती है भीलवाड़ा में, और इस बदनौर विजय के उपलक्ष्य में कुंभा ने अपने बदनौर के अंदर कुशाला माता का मंदिर और सारंगपुर विजय के उपलक्ष्य में महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ बनवाया था। चौदह सौ अड़सठ में कुंभा के पुत्र उद्दा ने मामदेव कुंड के पास में कुंभा की हत्या की थी। मामदेव मंदिर या मामदेव कुंड के पास में कुंभा की हत्या की थी। और कुंभा की हत्या की इस बात की अपने उद्दा जो है इसकी वजह से उद्दा को मेवाड़ का पितृहंता कहते हैं, मेवाड़ का पितृहंता कहते हैं। इसके बाद में अपने कुछ एक महाराणा कुंभा के स्थापत्य कला में योगदान थे, उसकी बात करते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। हाँ जी, चलो आगे देखो। उसके बाद में महाराणा कुंभा जो है इनसे संबंधित आप ये ध्यान रखना कि कुंभा के ग्रंथ कई बार पूछ लिए जाते हैं, और कुंभा के जो ग्रंथ है जिनमें सबसे बड़ा जो ग्रंथ है जिसका नाम है संगीत राज। और संगीत राज जो है ये पांच भागों में विभक्त है। एक संगीत सार भी है, ये वो संगीत सार जो आया था ना कृषि प्रवेशक के अंदर जो मान रहे थे उत्तर संगीत सार, वो राधा गोविंद संगीत सार पूरा नाम लिखना पड़ता है जो देवर्षि भट्ट या ब्रजपाल का है। संगीत सार कुंभा का है, जो इसमें संगीत रत्नाकर नाम दिया था ना वो सारंग व्यास का ग्रंथ है जो महाराणा कुंभा के संगीत गुरु थे। संगीत राज, संगीत सार, संगीत मीमांसा, मीमांसा और एक सुड प्रबंध, सुड प्रबंध, एक आता है कामरान रतिसार, एक आता है हरवर्ती का चंडी शतक, चंडी शतक, और <clears throat> एक आता है रसिक प्रिया।
ये आप कुंभा के ग्रंथ भी ध्यान रख लेना। कुंभा के बाद में राजा बनते रायमल, वैसे उद्दा राजा बनते पहला, उद्दा का कोई ज्यादा मतलब है नहीं, तो फिर राजा रायमल बनते। रायमल में भी कोई ज्यादा प्रश्न बनने वाली बात नहीं है। सांगा, सांगा में प्रश्न बनता है भाई, सांगा में प्रश्न बनता है कि इनका जन्म कौन से दुर्ग में हुआ था, तो जन्म इनका चौदह सौ बयासी को जो है वो आपका चित्तौड़ में हुआ था। एक तो प्रश्न यही बनता है। सांगा के पिता का नाम रायमल था। राणा सांगा जो है इनकी उपाधि से प्रश्न बनता है। इनकी उपाधि जैसे हिंदू पथ बादशाह है, हिंदू पथ बादशाह ये राणा सांगा की उपाधि है। सैनिकों का भग्नावेश, सैनिकों का भग्नावेश ये राणा सांगा की उपाधि है। शरीर पर अस्सी घाव थे जिसके कारण कर्नल जेम्स टोड ने कहा था। सांगा के समय में पंद्रह सौ सत्रह में एक युद्ध हुआ था जिसका नाम था खातौली। खातौली स्थान पड़ता है कोटा में, बूंदी रियासत में। और खातौली में एक तरफ तो सांगा थे और एक तरफ इब्राहिम लोदी थे, और इब्राहिम लोदी की हार होती है। पंद्रह सौ अठारह में सांगा के समय में युद्ध हुआ था जिसका नाम था बाड़ी। बाड़ी स्थान पड़ता है साहब धौलपुर में। और बाड़ी के युद्ध में इब्राहिम लोदी थे। मान लो कि इब्राहिम लोदी के वैसे सेनापति थे, लेकिन इब्राहिम लोदी मानिए तो इनकी भी यहाँ पर भी हार होती है। पंद्रह सौ उन्नीस में सांगा के समय एक युद्ध हुआ था जिसका नाम था गागरोन, झालावाड़ के अंदर होता है। और गागरोन, अ, युद्ध जो था पंद्रह सौ उन्नीस में राणा सांगा के समय में होता है। और इसमें एक तरफ तो महमूद खिलजी थे, महमूद खिलजी सेकंड थे, और दूसरी तरफ राणा सांगा थे, और महमूद खिलजी सेकंड की भी यहाँ पर हार होती है। एक इनके समय में पंद्रह सौ सत्ताईस को सोलह फरवरी पंद्रह सौ सत्ताईस को एक युद्ध हुआ था जिसका नाम था बयाना। बयाना युद्ध जो भरतपुर के अंदर होता है, इसमें बाबर थे और यहाँ पर बाबर की हार होती है। सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को कौन सा युद्ध हुआ था? सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को जो युद्ध हुआ था जिसका नाम हो जाएगा आपका खानवा। और खानवा के अंदर भी बाबर ही थे, रूपवास भरतपुर में, और इस बार बाबर की क्या होती है, जीत होती है। राणा सांगा की मृत्यु से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। मृत्यु तीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस को राणा सांगा की मृत्यु तीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस में होती है। राणा सांगा की मृत्यु जो है वो कहाँ पर हुई थी? कालपी में होती है। कालपी स्थान साहब यूपी में पड़ता है।
राणा सांगा की जो समाधि है या जो राणा सांगा की छतरी है ये सब आपकी कहाँ पर बनी है? तो मांडलगढ़ के अंदर राणा सांगा की जो है वो छतरी बनी है। कितने खंभों की है? तो 8 खंभों की राणा सांगा की छतरी है, जिसका निर्माण भरतपुर के अशोक परमार ने इसका निर्माण जो है वो करवाया था। भरतपुर के अशोक परमार ने इस छतरी का निर्माण करवाया था। सांगा के बाद में आने वाले राजाओं में एक रतन सिंह है, सेकंड आते हैं। रतन सिंह सेकंड में आपसे कोई लंबा चौड़ा प्रश्न नहीं पूछेंगे। फिर एक राजा आते हैं जिसका नाम था विक्रमादित्य, और विक्रमादित्य से आपसे प्रश्न ये पूछेंगे कि इनके समय में 1534-35 में चित्तौड़ का दूसरा साका होता है। चित्तौड़ का दूसरा और rajasthan का सबसे बड़ा क्या होता है? साका होता है। यहाँ पर केसरिया देवलिया प्रतापगढ़ के ठाकुर बाघ सिंह ने किया था। केसरिया यहाँ पर देवलिया प्रतापगढ़ के ठाकुर बाघ सिंह के द्वारा किया जाता है। और जौहर जो है वो हाड़ी रानी कर्मावती 13,000 महिलाओं के साथ मिलकर करती है, जो rajasthan का सबसे बड़ा साका माना जाता है। विक्रमादित्य की हत्या बनवीर करते हैं और बनवीर के बाद में फिर राजा उदय सिंह बन जाते हैं। तो इसको आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा। मेन मेन फैक्ट पर ही हम बात कर रहे हैं। उसके बाद में राजा बनते हैं, जैसे हमने लास्ट पढ़ लिया, जैसे विक्रमादित्य, फिर बनवीर बनते हैं। और बनवीर ने चित्तौड़ में तुलजा भवानी मंदिर बनवाया था। चित्तौड़ में कौन सा मंदिर बनवाया था? तो तुलजा भवानी मंदिर जो है वो किसके द्वारा बनाया गया है? बनवीर के द्वारा। बनवीर के बाद में राजा बनते हैं जिनका नाम था उदय सिंह, और उदय सिंह अफगानों की अधीनता को स्वीकार करने वाले, अफगानों की अधीनता को स्वीकार करने वाले, अधीनता को स्वीकार करने वाले राजा कौन से थे? उदय सिंह। उदय सिंह के समय में 1557 को हरमाड़ा का युद्ध होता है। 1557 को हरमाड़ा युद्ध हुआ था और हरमाड़ा युद्ध में उदय सिंह के विरुद्ध में मालदेव थे और मालदेव इस युद्ध में जीत जाते हैं, मालदेव की विजय होती है। उदय सिंह के समय में 1567-68 में चित्तौड़ का कौन सा साका होता है? चित्तौड़ का तीसरा साका होता है। चित्तौड़ का तीसरा साका हुआ था उदय सिंह के समय में। और यहाँ पर आक्रमण किसके द्वारा किया गया था? आक्रमण करने वाले थे अकबर, और यहाँ पर अकबर ने आक्रमण किया था। और केसरिया किसके नेतृत्व में होता है? तो यहाँ पर केसरिया जो है ये होता है जयमल, जयमल फत्ता, कल्ला, कल्ला जी राठौड़। और यहाँ पर जौहर किसके नेतृत्व में होता है? तो जौहर होता है फूल कंवर के नेतृत्व में। ज्यादा इसके अलावा उदय सिंह में आपको कोई लंबा चौड़ा फैक्ट याद नहीं रखना है। उदय सिंह के बाद में महाराणा प्रताप में आपको प्रताप का सबसे पहले जन्म याद रखना है। जन्म हुआ था 9 मई 1540, विक्रम संवत 1597 और ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया। प्रताप का जन्म 9 मई 1540, विक्रम संवत 1597, ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को महाराणा प्रताप का जन्म जो है वो होता है। इसके अलावा आप प्रताप के अंदर ध्यान रखिएगा, प्रताप के माता पिता का नाम तो पता ही है, उदय सिंह, जयवंताबाई, अजबदेव पंवार पत्नी थी, पुत्र का नाम अमर सिंह था। प्रताप का घोड़ा पूछ लेते हैं, और घोड़ा जिसका नाम था चेतक, और चेतक के भाई जिनका नाम था त्राटक और अटक, चेतक के भाई थे। और चेतक की समाधि कहाँ पर बनी है? बलीचा में। समाधि कहाँ पर बनी है? तो साहब चेतक की समाधि बनी है बलीचा गांव के अंदर। प्रताप के समय में प्रताप को समझाने के लिए अकबर ने शिष्टमंडल भेजा था। एक नंबर पे आए थे जलाल खां। जलाल खां आते हैं कोरची जो 1572 के अंदर आए थे। जलाल खां के बाद में आते हैं मान सिंह, और मान सिंह आते हैं 1573 में। उसके बाद में जाते हैं भगवंत दास, और भगवंत दास जो थे, भगवंत दास जो थे, भगवंत दास जो है ये जाते हैं 1573 में। और फिर 4 नंबर पे जाते हैं टोडरमल, और टोडरमल भी 1573 के अंदर ही जाते हैं। लेकिन महाराणा प्रताप जो थे इन्होंने अधीनता को स्वीकार नहीं किया था, जिसके कारण एक युद्ध हुआ था जिसका नाम था साहब हल्दी घाटी का युद्ध। कौन सा युद्ध होता है? हल्दी घाटी का युद्ध होता है जो 18 जून 1576 को हुआ था। लेकिन गोपीनाथ शर्मा कहते हैं कि हल्दी घाटी का युद्ध 21 जून 1576 को हुआ था, जिसको कर्नल जेम्स टॉड ने मेवाड़ की थर्मोपली कहा है। कर्नल जेम्स टॉड ने हल्दी घाटी को मेवाड़ की थर्मोपली कहा है। इसमें एक तरफ तो प्रताप और दूसरी तरफ अपने मान सिंह की तो बात नहीं करें तो बेहतर होगा, तो हम बात कर लेते हैं अकबर की। और इसमें जो है वो ये युद्ध अनिर्णायक रहा था, कोई हार जीत की बात आपको याद नहीं रखनी है। उसके बाद में शाहबाज खां आते हैं, और शाहबाज खां जिसने मेवाड़ के ऊपर सर्वाधिक 3 बार क्या किए थे आक्रमण, जो वो किसके द्वारा किए जाते हैं? शाहबाज खान के द्वारा 3 बार आक्रमण किए जाते हैं। और इसने कुंभलगढ़ दुर्ग पर क्या कर लिया था? अधिकार कर लिया था शाहबाज खान ने। और प्रताप की जो आर्थिक सहायता करने के लिए आते हैं जिनका नाम था भामाशाह। भामाशाह प्रताप की आर्थिक सहायता करते हैं। भामाशाह प्रताप की क्या करते हैं? आर्थिक सहायता करते हैं। और भामाशाह जो है इन्होंने मे-, अ, प्रताप की आर्थिक सहायता की, जिसके कारण इनको मेवाड़ का उद्धारक भी कहा जाता है। तो आप लीजिए इसका स्क्रीनशॉट। उसके बाद में प्रताप की कुछ छोटी मोटी बातें और करते हैं। <clears throat> इसके अलावा महाराणा प्रताप में आप याद रखिएगा, प्रताप जो है इनमें आपको और क्या-क्या बातें याद रखनी है, तो प्रताप में ध्यान रखना कि 1580 के अंदर जो है ये महाराणा प्रताप के समय में अब्दुल रहीम खान ए खाना जाते हैं। अब्दुल रहीम खान ए खाना को भेजा था। 1582 में महाराणा प्रताप के समय में एक युद्ध होता है जिसका नाम था दिवेर का युद्ध। और दिवेर के युद्ध के अंदर टोड जो है इन्होंने दिवेर के युद्ध को, दिवेर के युद्ध में प्रताप की विजयों का श्री गणेश भी होता है और कर्नल जेम्स टोड ने दिवेर के युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा है, मैराथन कहा है। 1584 के अंदर अकबर ने जगन्नाथ को भेजा था, जगन्नाथ को भेजा था और इस जगन्नाथ की साहब मांडलगढ़ में मृत्यु हो जाती है। यहाँ पर इसकी 32 खंभों की क्या बनी है, छतरी बनी है जगन्नाथ कछुआ की। 1585 में प्रताप ने लूणा चावंडिया को हराकर चावंड को राजधानी बनाया था। चावंड को अपनी क्या बना लिया था, राजधानी। चावंड प्रताप की राजधानी 12 वर्ष रहती है। चावंड मेवाड़ की राजधानी 30 वर्ष रही थी। मेवाड़ की राजधानी 30 वर्ष और प्रताप की राजधानी 12 वर्ष। प्रताप की मृत्यु जो है <clears throat> इसके बारे में ध्यान रखना, प्रताप की मृत्यु <clears throat> 19 जनवरी 1597 को हुई थी और प्रताप की मृत्यु 19 जनवरी 1597 को होती है। धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाते समय इनकी छतरी जो है वो बांडोली के अंदर बनी है और बांडोली में जो प्रताप की छतरी है ये कौन से बांध में डूब चुकी है, तो केजल बांध के अंदर डूब चुकी है। आपसे प्रश्न ये भी पूछा जा सकता है कि छतरी कौन से बांध के पास में है, तो केजल बांध के पास। <clears throat> अगला आता है अमर सिंह। अमर सिंह में कुछ भी ज्यादा लंबी चौड़ी बात मत ध्यान रखना। 1615 में इनके समय में कौन सी संधि होती है, तो मुगल मेवाड़ संधि। इसने मुगलों की अधीनता को स्वीकार किया था, न कि अकबर की। प्रश्न अगर आए कि अकबर की अधीनता मेवाड़ के किस राजा ने स्वीकार की, तो अकबर की अधीनता जो है ये मेवाड़ के किसी भी राजा ने स्वीकार नहीं की थी। मेवाड़ के किसी राजा ने स्वीकार नहीं की थी, किसी राजा ने स्वीकार नहीं की थी। मेवाड़ के किसी राजा ने स्वीकार नहीं की थी। किसकी अधीनता? अकबर की अधीनता। अमर सिंह के बाद में करण सिंह। करण सिंह में भी कोई ज्यादा लंबी चौड़ी बात <clears throat> नहीं है। करण सिंह के बाद में जगत सिंह, जिसने जगदीश मंदिर बनवाया था, और जगदीश मंदिर आप ध्यान रख लेना, जिसे सपनों का मंदिर कहा जाता है। जगदीश मंदिर को सपनों का मंदिर कहते हैं। जगदीश मंदिर को कौन सा मंदिर कहा जाता है? सपनों का मंदिर जगदीश मंदिर को कहा जाता है, जो जगत सिंह के द्वारा बनाया गया है। फिर राज सिंह है, और राज सिंह में आप एक तो ध्यान रखना, राजसमंद झील बनवाई थी राज सिंह ने, और राजसमंद झील के यहाँ पर राज सिंह प्रशस्ति लिखी है।
या राज प्रशस्ति यहाँ पर लिखी है, और राज प्रशस्ति जो है वो साहब रणछोड़ भट्ट ने लिखी है। रणछोड़ भट्ट के द्वारा कौन सी प्रशस्ति लिखी है? राज प्रशस्ति। एक आप राज सिंह के सेनापति रतन सिंह चुंडावत का नाम ध्यान रखना। रतन सिंह चुंडावत जो है साहब, ये रतन सिंह चुंडावत में आप ध्यान रखना, इनकी पत्नी जिसका नाम था सहल कंवर, सहल कंवर, और इस सहल कंवर ने गर्दन काट कर दे दी, जिसके कारण मेघराज मुकुल ने कौन सा ग्रंथ लिखा था? तो मेघराज मुकुल ने सेनानी के नाम से कविता लिखी थी। सेनानी के नाम से क्या लिखी थी? कविता लिखी थी। आप इसका स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद में हम अगले राजा जय सिंह की तरफ बढ़ते हैं। <clears throat> मिटा देते हैं इसको भी। अगले अपने जो राजा आते हैं जिनका नाम आता है राज सिंह के बाद में राजा आते हैं जिनका नाम आता है जय सिंह है। राज सिंह के बाद में अगले जो राजा आते हैं जिनका नाम आता है जय सिंह है। मेवाड़ वाले सारे इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मेवाड़ वालों से कई बार प्रश्न पूछ लिया जाता। <clears throat> इन्होंने जयसमंद झील बनवाई थी, जिसको ढेबर झील कहते हैं, मीठे पानी की झील है। और <clears throat> Amar Singh का नाम भी ध्यान रखना। और अमर सिंह के समय में कौन सा समझौता हुआ था? देवारी समझौता। और देवारी समझौता मेवाड़, मारवाड़ और आमेर में 1707-8 को कौन सा समझौता हुआ था? देवारी समझौता। अमर सिंह सेकंड थे ये। फिर उसके बाद में संग्राम सिंह, सहेलियों की बाड़ी बनवाई थी, सहेलियों की बाड़ी, सहेलियों की बाड़ी बनाई थी कौन सी झील के किनारे? तो फतेह सागर, फतेह सागर झील के किनारे सहेलियों की बाड़ी बनवाई थी। एक मंदिर कई बार पूछ लिया गया, वेदनाथ मंदिर। और यहाँ पर 1719 को एक प्रशस्ति भी लिखी गई है जिसका नाम है वेदनाथ प्रशस्ति, और ये रूप भट्ट ने लिखी है, रूप भट्ट ने लिखी है। <clears throat> संग्राम सिंह के बाद में आते हैं जगत सिंह, और जगत सिंह के समय में 17 जुलाई 1734 को कौन सा सम्मेलन होता है? हुरडा सम्मेलन होता है। 17 जुलाई 1734 को भीलवाड़ा के अंदर कौन सा सम्मेलन हुआ था? हुरडा सम्मेलन हुआ था। ये भी आप ध्यान रखना। <clears throat> जगत सिंह के बाद में भीम सिंह, इसकी पुत्री का नाम ध्यान रखना कृष्णा कुमारी। और कृष्णा कुमारी जो विवाद हुआ था वो भीम सिंह के समय में हुआ था। इस कृष्णा कुमारी को लेकर 1807 में कौन सा युद्ध होता है? गिंगोली या पर्वतसर का युद्ध। गिंगोली या पर्वतसर का युद्ध किसको लेकर होता है? <clears throat> Krishna कुमारी को। भीम सिंह के बाद में जवान सिंह, कोई मतलब नहीं है, सरदार सिंह का भी नहीं है।
फिर आप स्वरूप सिंह क्रांति के समय राजा थे। स्वरूप सिंह जो थे ये क्रांति के समय राजा थे। स्वरूप शाही चांदोड़ी सिक्के चलाए थे। स्वरूप शाही या चांदोड़ी सिक्के किसने चलाए थे? स्वरूप सिंह ने। अठारह सौ तिरपन में कौन सी प्रथा? डाकन प्रथा पर रोक लगाई थी। डाकन प्रथा पर रोक लगाई थी। अठारह सौ इकसठ में सती प्रथा, सती प्रथा के ऊपर इन्होंने रोक लगाई थी। स्वरूप सिंह के बाद में शंभू सिंह से प्रश्न बनता है और शंभू सिंह से प्रश्न ये है महकमा खास, महकमा खास का गठन। <clears throat> और महकमा खास का गठन जो है ये होता है आपका अठारह सौ उनहत्तर को। शंभू के बाद में सज्जन सिंह, और सज्जन सिंह से प्रश्न बनता है बिल्कुल अठारह सौ तिरासी में इनके समय में दयानंद सरस्वती जो थे इन्होंने अठारह सौ तिरासी में परोपकारी सभा का गठन किया था। परोपकारी सभा का गठन किया था। सज्जन सिंह के बाद में सज्जन सिंह में एक तो परोपकारी सभा, एक अठारह सौ सतहत्तर में देश हितैषणी सभा, देश हितैषणी या सामाजिक सुधार सभा, सामाजिक सुधार सभा, देश हितैषणी या सामाजिक सुधार सभा का गठन किया था सज्जन सिंह ने। और सज्जन सिंह के समय में इजलास खास का गठन होता है। इजलास खास महाद्री सभा जो थी इसका गठन हुआ था। फिर फतेह सिंह में आप ध्यान रखना चेतावनी रा चुंगटिया, चेतावनी रा चुंगटिया ध्यान रख लेना। और चेतावनी रा चुंगटिया जो थे इसमें क्या था, तेरह सोरठे थे। और इनको पढ़ने के बाद में फतेह सिंह जो है वो दिल्ली दरबार में नहीं जाते हैं लॉर्ड कर्जन के। स्क्रीनशॉट लो, उसके बाद में कुछ छोटे मोटे पर्टिकुलर राजाओं को उठाते हैं और उन राजाओं के ऊपर अपने चर्चा करते हैं। जैसे <clears throat> Marwar का मैं आपको एक राजा बताता हूं जिससे प्रश्न पूछे जाते हैं। एक तो मालदेव, मालदेव से किस प्रकार के मारवाड़ में प्रश्न पूछे जाते हैं? तो मारवाड़ के राजाओं की प्रारंभिक राजधानी जो थी, मारवाड़ के राजाओं की जो प्रारंभिक राजधानी है, ये मारवाड़ की जो प्रारंभिक राजधानी जो है ये किसको माना जाता है? तो मंडोर को, मंडोर को मानते हैं। एक तो आप ये बात ध्यान रखना, एक आप ध्यान रखना कि यहाँ पर राव चूड़ा जो थे इन्होंने सामंती प्रथा की नींव रखी थी। सामंती प्रथा की नींव किसके द्वारा रखी है? चूड़ा के द्वारा। और इसके जो वास्तविक जनक है जिनका नाम आता है राव जोधा। वास्तविक जनक का नाम आता है राव जोधा। मारवाड़ में प्रारंभिक राजधानी मंडोर है। चूड़ा सामंती प्रथा की नींव रखी थी। वास्तविक जनक जिनका नाम क्या आता है, तो वास्तविक जनक का नाम आता है राव जोधा। और, अ, मारवाड़ में आप एक राजा का नाम याद रखना, मालदेव। और मालदेव को बावन युद्धों का विजेता कहते हैं, बावन युद्धों का विजेता। मालदेव को कहा जाता है हसमत वाला राजा, हसमत वाला राजा, महान पुरुषार्थी राजकुमार। साथ में बावन युद्धों के माध्यम से इन्होंने अट्ठावन परगणों को जीता था। बावन युद्धों के माध्यम से अट्ठावन परगणों को किसने जीता था? मालदेव ने, अ, बावन युद्धों के माध्यम से अट्ठावन परगणों को जीत लिया था। इसके अलावा राव मालदेव में आप ध्यान रखना कि एक तो इनके समय का पंद्रह सौ बयालीस, इकतालीस बयालीस का पाहेबा साहेबा का युद्ध, इकतालीस बयालीस का कौन सा युद्ध? साहिबा का युद्ध था। इसका नाम ध्यान रखना। एक इनके समय में पंद्रह सौ चौवालीस में एक युद्ध हुआ था जिसका नाम था गिरी सुमेल। ये बातें आप मालदेव की बस इतनी सी ध्यान रख लेना। चंद्रसेन में आप मोटा मोटी जो है इनके बारे में पूछा जाता है कि इनको मारवाड़ का प्रताप, मारवाड़ का प्रताप कहते हैं, इनको प्रताप का पथ प्रदर्शक कहते हैं, प्रताप का अग्रगामी, अग्रगामी, भूला बिसरा राजा। एक इनसे प्रश्न पूछा जाता है इनकी छतरी कहां पर है? तो चंद्रसेन जो है इसकी छतरी जो है ये हो जाएगी सारण पाली। समाधि कहां पर है? समाधि से प्रश्न आता है भद्राजून में। एक आपको मारवाड़ के अंदर राजा ध्यान रखना है जसवंत सिंह। और जसवंत सिंह में एक प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है कागा उद्यान वाला। कागा उद्यान ये जोधपुर में किसने बनवाया था? तो कागा उद्यान जोधपुर में जसवंत सिंह ने बनवाया था। एक जसवंत सिंह के पापा का नाम था गज सिंह।
इनकी उपाधि है दल थंबन, समूह को बांधने वाला। और एक मानसिंह से बार बार प्रश्न पूछा जाता है, मानसिंह को कौन सा राजा कहा जाता है? सन्यासी राजा। यार काफी टाइम हो गया और लिखना और मिटाना, चलो बाकी मोटा मोटी आपको मैंने सारी बातें बता दी है। अब जो बीकानेर है, आमेर है, प्रतिहार है, चौहान है, इनमें कोई मेन मेन बातें अगर आप किसी ने लास्ट तक क्लासें देखी है और कोई टाबर चाहते हैं तो कोई दस एक कमेंट अगर आ जाएंगे तो मैं आगे का वीडियो भी आपके सामने ले आऊँगा। बाकी लगभग जो है मोटा मोटी प्रश्न जो है वो यहीं से आते हैं। इसके अलावा थोड़ा सा अलाउद्दीन खिलजी वाला वो ध्यान रख लेना कि भाई अमीर देव चौहान, अ, के साथ में जब युद्ध हुआ था तो अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति नुसरत खां मारा गया था। वो वाली बातें अगर और बतानी तो आप कमेंट करके बता देना, अगले, अ, एक कल एक वीडियो और बना देंगे। तो आज तो मुझे लगता है इतना काफ़ी हो गया है। चलो बाकी ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।